अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सबके सब जो हैं बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज हम 9th class के exercise 4.4 जो है उसे मुकम्मल तौर पर सॉल्व करेंगे, लेकिन इस वक्त स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को एक वॉलपेपर नज़र आ रहा होगा जिसमें तमाम क्वेश्चंस की टाइमिंग आप देख सकते हो। लेकिन मैं ये सजेस्ट करूँगा आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए और वहाँ जाकर टाइम कोड की मदद से अपने रिक्वायर्ड क्वेश्चन या क्वेश्चन के पार्ट तक पहुँचिए। दोबारा से एक्सरसाइज की तरफ आएँ तो क्वेश्चन नंबर वन जो है उसे एक बार पहले पढ़ लेते हैं, समझते हैं कि इसमें क्या कहा जा रहा है। आ, फिर हम वन बाय वन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर वन को पढ़ूँ तो इसमें बोला जा रहा है rationalise the denominator of the following, के जितने भी दर्ज ज़ैल दिए गए क्वेश्चंस हैं इन सब के डिनोमिनेटर को Rationalize करिए। ठीक है, तो ट्रांसलेशन की हद तक तो समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे पहला सवाल तो ये पता होना चाहिए डिनोमिनेटर किसे कहा जाता है। तो फ्रैक्शन के अंदर ऊपर वाले जो आ, नंबर होता है या आ, उसे बोला जाता है नोमिरेटर, ठीक है, और नीचे वाला जो आ, नंबर होता है उसे बोला जाता है डिनोमिनेटर। ठीक है, तो ये भी डिनोमिनेटर है, ये भी डिनोमिनेटर है, ये भी डिनोमिनेटर, ये भी। तो डिनोमिनेटर की पता चल गया कि डिनोमिनेटर किसे कहा जाता है। अब क्वेश्चन में ये बोला गया कि Rationalize करना है डिनोमिनेटर को, तो Rationalize से क्या मतलब है या क्या मुराद है, अब ये आपको जानना होगा कि हम ऐसा इसके साथ क्या करें कि ये Rationalize हो जाए। तो जब भी Rationalize the denominator का वर्ड या ये फ्रेज़ आपके सामने आए क्वेश्चन की शक्ल में, तो आपने एक बात जहन में लानी है, वो ये कि डिनोमिनेटर के अंदर अगर ये रेडिकल का साइन हो, जैसे कि आपको हर क्वेश्चन में डिनोमिनेटर के अंदर ये रेडिकल का साइन नज़र आएगा। ठीक है, तो जब भी ये रेडिकल का साइन हो डिनोमिनेटर के अंदर, तो इस रेडिकल के साइन को डिनोमिनेटर के अंदर से ख़त्म कर दो और ऊपर की तरफ शिफ्ट कर दो, यानी नीचे से ये साइन जो है ऊपर की तरफ शिफ्ट कर दो। तो ऐसा करने को Rationalize the denominator कहा जाता है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। आसान लफ्ज़ों में बताऊँ तो हमने बस ये करना है, नीचे से जो रेडिकल का साइन है इसे ऊपर शिफ्ट कर देना है, और ऊपर शिफ्ट करने के अमल को या प्रोसेस को रैशनलाइजेशन बोला जाता है, या फिर ऐसे काम करने को बोला जाता है Rationalize the denominator. ठीक है, तो चलिए नीचे वाले रेडिकल के साइन सब के सब ख़त्म करते हैं। तो एग्जाम्पल बजाय एग्जाम्पल की मदद से समझाऊँ आपको, मैं पार्ट नंबर वन जो है इधर लिख लेता हूँ और उसके अंदर सारी जो Concept है वो साथ में बताता हूँ। ठीक है, तो पार्ट नंबर वन आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है। तो हमने क्या करना है, इस डिनोमिनेटर को Rationalize करना है। तो डिनोमिनेटर को Rationalize करने के लिए या क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए हम सबसे पहले तो सोल्यूशन लिखते हैं, उसके बाद क्वेश्चन को एक बार दोबारा से उतार लेते हैं। तो थ्री डिनोमिनेटर में क्या है इसके फोर स्क्वायर रूट थ्री। ठीक है, तो अब आ, कैसे करते हैं, सवाल ये आ जाता है, ठीक है। Rationalize कैसे करेंगे, तो इस रेडिकल के साइन को यहाँ से डिनोमिनेटर से ख़त्म करने को Rationalize बोला जाता है। और ख़त्म कैसे किया जाता है कि हम इस रेडिकल के साइन वाले नंबर को एक बार मल्टीप्लाई करवा लेंगे, ठीक है, और एक बार डिवाइड करवा लेंगे, ठीक है। जैसे इधर अंडर रूट थ्री या स्क्वायर रूट थ्री है तो हम स्क्वायर रूट थ्री से मल्टीप्लाई भी करवा लेंगे और डिवाइड भी करवा लेंगे। पिछली क्लासेस में आपने ये रूल पढ़ा भी होगा क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आ, कि कुछ भी क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम कुछ भी मल्टीप्लाई भी करवा सकते हैं और उसी नंबर को डिवाइड भी करवा सकते हैं। तो बहरहाल वही वाला प्रोसीजर यहाँ अप्लाई होगा। तो आ, मैं इसको सॉल्व करूँगा तो साथ साथ और समझ में आपको आती रहेगी। जैसे थ्री डिवाइड बाय यहाँ पे फोर स्क्वायर रूट थ्री था, तो अब मुझे इस रेडिकल के साइन को नीचे से ख़त्म करने के लिए क्या करना होगा, स्क्वायर रूट थ्री को एक बार मल्टीप्लाई करवा दो और साथ में डिवाइड भी करवा दो, ठीक है। अब जैसे ये करवा दिया तो इसके अगला स्टेप क्या हो जाएगा, नोमिनेटर नोमिनेटर से मल्टीप्लाई हो जाएगा और नीचे वाले नंबर्स यानी डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई हो जाएंगे। तो ऊपर वालों को मल्टीप्लाई करवाएं तो हम उसको ऐसे भी लिख सकते हैं और नीचे वाले नंबर्स को मल्टीप्लाई करवाएं तो अब आप ये चीज़ थोड़ा ध्यान रखिएगा, यहाँ पे ये है और मल्टीप्लाई ये है, ठीक है। तो मैं क्या कर सकता हूँ, इस चीज़ को मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूँ क्योंकि ये तीनों नंबर ही मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो फोर और यहाँ पे ऐसे, क्योंकि टू टाइम्स है ना स्क्वायर रूट थ्री, तो उसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं। और फिर आ, क्या होगा, रूट रेडिकल के साइन से यानी स्क्वायर से रेडिकल का साइन ख़त्म हो जाएगा और तो पीछे कितना बच जाएगा, ओनली थ्री बच जाएगा, ठीक है। तो फोर थ्री the twelve in the end answer आ जाएगा। तो यही चीज़ मैं अब यहाँ पे करूँगा, तो आप लोग देखते जाइएगा। फोर और यहाँ पे लिख लेता हूँ रेडिकल के साइन के साथ होल का स्क्वायर। फर्दर आगे चलते हैं, फर्दर आगे चलें तो अब ऊपर तो आ जाएगा थ्री और स्क्वायर रूट थ्री, क्योंकि ये दोनों मल्टीप्लाई होंगे तो बस ऐसे ही लिख सकते हैं, ठीक है। तो जब भी यानी कि इसका मतलब क्या है, इनके दरमियान में मल्टीप्लाई का साइन है लेकिन लिखते नहीं है, ठीक है। जैसे ये बिल्कुल ऐसे ही बात है जैसे ए मल्टीप्लाई बाय बी होता है, तो इनका आपस में कुछ कर तो नहीं सकते ना, तो क्योंकि दो डिफरेंट अल्फ़ाबेट्स हैं, लेटर है इंग्लिश के, तो ए बी हम ऐसे लिख लेते हैं, यानी इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, तो ठीक इसी तरह इसको भी हम ऐसे लिख सकते हैं। कंफ्यूज मत होइएगा कि मल्टीप्लाई हो गए, मल्टीप्लाई होने के बाद भी यही आंसर आएगा। उसके बाद आगे अगर चलें तो ये डिवाइड और यहाँ पे फोर वैसे का वैसा, आ, अब ये स्क्वायर से रूट ख़त्म हो गया तो यहाँ पे आ जाएगा ओनली थ्री, और फर्दर आगे चलें तो अब ये हो जाएगा थ्री और यहाँ पे आ जाएगा, सॉरी ऊपर करना पड़ेगा, इधर आ जाएगा स्क्वायर रूट थ्री और फोर थ्री तक कितना हो जाएगा ट्वेल्व, ठीक है। तो ये यहाँ से रिमूव कर दो। अब थ्री फोर सा कितना होता है, थ्री फोर सा होता है ट्वेल्व, तो नीचे आ गया हमारे पास क्या फोर, तो इन दी एंड हमारे पास क्या बच गया Square root three divide by four, ठीक है। तो ये हमारे पास इन दी एंड आंसर आ गया, ठीक है। तो इस तरह से आ, ये क्वेश्चन सॉल्व होगा। आ, तो अब आप देख सकते हो रेडिकल का साइन जो है क्वेश्चन के अंदर नीचे था जब क्वेश्चन था, और अब आप यहाँ पे देखिए वो रेडिकल का साइन नीचे मौजूद नहीं है, ठीक है। तो दैट्स, इसका मतलब ये हुआ कि हमने इस फ्रैक्शन को क्या किया, Rationalize कर दिया, यानी कि इसके डिनोमिनेटर से रेडिकल का साइन हमने ख़त्म कर दिया। अब वो किधर मौजूद है, अब वो नोमिनेटर में मौजूद है, ठीक है। बस नीचे से ख़त्म करना होता है हमें। तो आ, इसी तरह सारे पार्ट्स होंगे। आ, जो सिंपल फ्रैक्शंस होती हैं उनको Rationalize करने के लिए बस रेडिकल के साइन को एक बार मल्टीप्लाई और डिवाइड करवा के आपस में मल्टीप्लाई करवा के आप इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेंगे। Part ii भी ऐसे ही है, उसको मैं लिखता हूँ और उसको सॉल्व करता हूँ और अच्छे से समझ में आएगा आपको। तो पार्ट नंबर टू आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसमें भी डिनोमिनेटर को Rationalize करना है। तो Rationalize करने के लिए, क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो आप सोल्यूशन लिखेंगे, उसके बाद आप क्वेश्चन को दोबारा से लिखें तो यहाँ पे आ जाएगा फोर्टीन डिवाइड बाय यहाँ पे आ जाएगा स्क्वायर रूट नाइन्टी एट, ठीक है। अब हम इसको कैसे Rationalize करेंगे, तो ऊपर फोर्टीन था तो नोमिनेटर को वैसे का वैसा रहने दे देंगे, और नीचे स्क्वायर रूट नाइन्टी एट था तो इस स्क्वायर रूट नाइन्टी एट को एक बार हम कर लेंगे मल्टीप्लाई और एक बार कर लेंगे हम डिवाइड, ठीक है। यानी जो भी रेडिकल का साइन है उसको मल्टीप्लाई और डिवाइड कर लो, ठीक है। ऐसा हम कर सकते हैं रूल के अकॉर्डिंग math के। तो अब ऊपर वाला नंबर ऊपर के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा तो फोर्टीन मल्टीप्लाई हो जाएगा नाइन्टी एट के साथ, ठीक है। और नीचे वाला जो है नाइन्टी एट यहाँ पे आ, होल का स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि ये इससे जब मल्टीप्लाई होगा तो टू टाइम्स है, तो उसको हम यानी कि यहाँ पे नाइन्टी एट है और यहाँ पे भी नाइन्टी एट है, ठीक है। तो इसको हम क्योंकि दो दफ़ा है तो हम ऐसे भी लिख सकते हैं, तो इसमें कोई मसला है नहीं। तो इसके बाद हम क्या करेंगे, आ, इसके बाद हम इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं। इसके बाद हम ये करेंगे कि फोर्टीन, ठीक है, और यहाँ पे नाइन्टी, अब, अब ये जो नाइन्टी एट है ना, इसको सिंप्लीफाई भी करना है। सिंप्लीफाई कैसे करना है, जैसे कि आप सीख चुके हो नाइन्टी एट है तो हम क्या करेंगे, इसके फैक्टर्स बना लेंगे, प्राइम फैक्टर्स। और जैसे नाइन्टी एट के प्राइम फैक्टर्स मैं थोड़ा नीट करके करता हूँ, ज़्यादा ही रफ हो गया। नाइन्टी एट के प्राइम फैक्टर्स कौन से होंगे, आ, जैसे आ, हम यहाँ पे लिखे नाइन्टी एट तो टू फोर ज़ा एट, आगे वन गया इधर तो एटीन बन जाएगा, तो टू नाइन ज़ा एटीन, उसके बाद फिर सेवन पे जाता है, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन और सेवन वन ज़ा सेवन। तो आ, हम इसको अब आ, यानी प्राइम फैक्टर्स की फॉर्म में लिख लेंगे, यानी डायरेक्ट नाइन्टी एट ऐसे ही नहीं छोड़ देना आपने। तो इसको फैक्टर्स की फॉर्म में लिखें तो यहाँ पे मल्टीप्लाई भी डाल सकते हो, डायरेक्ट भी कर सकते हो। तो आ, सेवन जो है वो टू टाइम्स है और टू जो है वो एक दफ़ा है, ठीक है। यानी कि ये तो अब प्रैक्टिस हो चुकी होगी पिछली एक्सरसाइजेस के अंदर, जो दो दफ़ा है उसको स्क्वायर की फॉर्म में लिख लेंगे। तो इसको हमने ऐसे लिखा, नीचे एक लाइन ड्रॉ की और इधर ये स्क्वायर रेडिकल के साइन को कैंसिल कर देगा तो फिर नीचे बच जाएगा ओनली हमारे पास 98, ठीक है। इसको यहाँ से मिटा देते हैं। मिटाने के बाद अब हम क्या करेंगे, अब आप देखिए आ, ये है ना हमारे पास सेवन स्क्वायर और टू, तो इसको हम अलग अलग करके लिखें तो ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। और फिर अब ये स्क्वायर रेडिकल के साइन को कैंसिल कर देगा तो सेवन स्क्वायर रूट टू आ जाएगा हमारे पास, ठीक है। तो इस यही चीज़ करने लगा हूँ यहाँ फोर्टीन मल्टीप्लाई सेवन को हम आ, यानी कि मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ, आपको मैंने यहाँ बता दिया कि कैसे आया। तो सेवन आ जाएगा हमारे पास बाहर, ठीक है, और ये आ गया स्क्वायर रूट टू और नीचे था 98, तो ये 98 वैसे का वैसा रहा, ठीक है। उसके बाद आगे अगर चलें तो आ, अब हम क्या कर सकते हैं, देखिए ये दोनों नंबर हैं और इनके दरमियान में मल्टीप्लाई का साइन है, तो ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो सकते हैं। तो सेवन को अगर हम फोर्टीन से मल्टीप्लाई करें तो ये आ गया हमारे पास कैलकुलेटर, फोर्टीन मल्टीप्लाई बाय सेवन, तो ये आ गया हमारे पास 98, ठीक है। तो नाइन्टी एट आता है तो यहाँ पे आप लिख लीजिए नाइन्टी एट और यहाँ पे आ जाएगा स्क्वायर रूट टू और यहाँ पे भी आ जाएगा 98। अब 98 98 से कैंसिल हो जाएगा, पीछे बच जाएगा स्क्वायर रूट टू और यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब आ, अच्छा एक और चीज़ भी मैं बताऊं, क्वेश्चन मुख्तलिफ़ तरीके से सॉल्व हो सकते हैं। आप इसको डायरेक्टली यहाँ भी काट सकते थे, फोर्टीन सेवन ज़ा नाइन्टी एट, ठीक है, और उसके बाद अगले स्टेप में सेवन को सेवन से काट लेते, तो ये मुख्तलिफ़ तरीके से हो सकता है। लेकिन मैं ऐसे करता हूँ, जो भी नंबर्स हैं उसको एंड तक चलाता हूँ और फिर इन दी एंड जो है उसको कैलकुलेटर से कैंसिल कर लेते हैं, क्योंकि कैलकुलेटर तो आप लोगों के पास होगा ना, तो इससे क्या होता है कि कोई चीज़ काटने के बाद मिसिंग होने से गलती बच जाती है, बस ये चीज़ है, ठीक है, और ज़्यादा साफ़ सुथरा क्वेश्चन लगता है। तो अब हमने क्या किया, Rationalize कर दिया। कैसे Rationalize बोलते हैं, नीचे डिनोमिनेटर में रेडिकल का साइन ना हो, ठीक है। तो अब आप देखिए यहाँ पर 98 के ऊपर मौजूद था, लेकिन जो इसका आंसर आया है वो ये है, तो इधर रेडिकल का साइन डिनोमिनेटर में मौजूद नहीं है। कैसे, जब भी कोई नंबर होता है तो उसके नीचे हमेशा वन तो होता ही है, ठीक है, जो कि लिखते नहीं है। तो अब आप देखिए नीचे अगर वन है तो इसके ऊपर कोई भी रेडिकल का साइन मौजूद नहीं है। That's why कि मैं ये कह सकता हूँ कि मैंने इसे Rationalize कर लिया, ठीक है। तो I hope part two भी समझ में आ गया होगा, थ्री भी बिल्कुल ऐसे ही है, वो सॉल्व करते हैं। तो पार्ट नंबर थ्री आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है, इसे सॉल्व करें तो सॉल्व करने के लिए यहाँ पे लिखा सोल्यूशन। सोल्यूशन लिखने के बाद क्वेश्चन को उतारें तो six divide by स्क्वायर रूट एट और ये स्क्वायर रूट ट्वेंटी सेवन आ गया, ठीक है। तो इसको Rationalize करना है, मतलब डिनोमिनेटर से रेडिकल का साइन ख़त्म करना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसको डिनोमिनेटर को जो कि एट है और एक बार ट्वेंटी सेवन है, इसको मल्टीप्लाई और डिवाइड करवा देते हैं। तो यहाँ पे एट आ गया और यहाँ पे ट्वेंटी सेवन आ गया और ये डिवाइड बाय यहाँ पे भी एट आ गया और ये ट्वेंटी सेवन आ गया, ठीक है। अब आ, इसके बाद हम क्या करेंगे, ऊपर वाले नोमिनेटर को नोमिनेटर से मल्टीप्लाई करवाएं तो सिक्स मल्टीप्लाई ये स्क्वायर रूट एट और ये स्क्वायर रूट ट्वेंटी सेवन और नीचे वालों को डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई करवाएं तो ये एट होल का स्क्वायर हो गया क्योंकि टू टाइम्स है और ये ट्वेंटी सेवन होल का स्क्वायर हो गया, ठीक है। अब ये दोनों स्क्वायर हो गए। स्क्वायर होने के बाद आगे अगर चलें तो अब एट के फैक्टर्स बना लेते हैं, तो टू टू the two four ज़ा एट, टू टू the four and two one ज़ा टू, तो कितना आ गया, यहाँ पे लिख लेते हैं सिक्स मल्टीप्लाई, इधर रेडिकल में एट की जगह लिख लेंगे, तीन दफ़ा दो हैं तो टू की पावर टू कर सकते हैं और एक बार टू अकेला लिख देते हैं। इसी तरह ट्वेंटी सेवन के भी ऐसे ही बनेंगे, थ्री टाइम्स थ्री हो जाएंगे, तो आ थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री the nine and three one ज़ा थ्री। तो इसको थोड़ा नज़र नहीं आ रहा, अब नज़र आ रहा होगा। तो अब हम थ्री के यहाँ पे भी ऐसे ही लिख सकते हैं, थ्री की पावर टू मल्टीप्लाई थ्री, ठीक है। और ये हमारे पास नीचे लाइन आ गई और नीचे अब जो है यहाँ पे क्या होगा, स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल हो जाएंगे, कैंसिल होने के बाद पीछे बच जाएगा हमारे पास क्या, ओनली एट मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी सेवन, ठीक है। फर्दर आगे चलें तो अब हम सिक्स अभी इसको अभी मैं कैंसिल भी कर सकता हूँ इसके साथ, लेकिन ऐसे आ, गलती हो जाती है, कैंसिलेशन में भी गलती हो सकती है, तो हम नंबर को एंड तक चलाएंगे, फिर मल्टीप्लाई करके कैलकुलेटर से डायरेक्टली डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो सिक्स मल्टीप्लाई, अब यहाँ पे स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल हो जाएगा तो पीछे बच जाएगा टू, फिर एक तो सिंगल है तो ये वैसे का वैसा स्क्वायर रूट के साथ रहने देते हैं। इधर भी इसी तरह थ्री स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल हो जाएगा तो बाहर आ जाएगा, और इधर जो है एक अंदर सिंगल है तो इसको रेडिकल के साइन के साथ रहने देते हैं, ठीक है। और सत्ताईस को आठ से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो ट्वेंटी सेवन को एट से मल्टीप्लाई करें कैलकुलेटर पे तो ये आ गया हमारा ट्वेंटी सेवन और ये आ गया मल्टीप्लाई और ये आ गया एट, तो पीछे हमारे पास टू सिक्सटीन आ जाता है, ठीक है। तो नीचे आ गया, हम लिख देते हैं इनको मल्टीप्लाई करने के बाद टू हंड्रेड सिक्सटीन, ठीक है। तो ये रफ़ अमल था, इसको मिटा देते हैं यहाँ से, और मिटाने के बाद आगे अगर चलें तो अब देखिए ये ये और ये ये सिंपल नंबर हैं तो इनको नंबर की आपस में मल्टीप्लाई करवा लो, क्योंकि सारे ही मल्टीप्लाई हो रहे हैं अगर आप ध्यान से देखो तो नंबर को हम नंबर से मल्टीप्लाई करवा लेते हैं, रेडिकल के साइन को रेडिकल के साइन के साथ मल्टीप्लाई करवा लेते हैं। तो हम कुछ ऐसे लिख सकते हैं, सिक्स मल्टीप्लाई बाय, बल्कि मल्टीप्लाई करवा लेते हैं ना, तो ये हो जाएगा थ्री टू द कितना हो गया, दोनों नंबर आपस में मल्टीप्लाई हुए तो सिक्स, और फिर सिक्स को सिक्स के साथ मल्टीप्लाई करवाएंगे तो थर्टी सिक्स हो जाएगा, ठीक है। ये चलिए एक स्टेप बढ़ा देता हूँ, डायरेक्टली भी आप कर सकते थे आ, वीक बच्चों के लिए। तो नंबर अलग कर लो और रेडिकल के साइन में टू था तो ये दोनों इकट्ठे कर लो आप, ठीक है। और नीचे टू हंड्रेड सिक्सटीन था तो यहाँ पे टू हंड्रेड सिक्सटीन कर लिया, बस एक स्टेप बढ़ गया। अगर आप डायरेक्ट करते तो ये स्टेप ना लिखते, क्वेश्चन छोटा हो जाता, टाइम बचता, तो बहरहाल लिख लेते हैं चलो। आ, अब ये three two the six, six six the कितना हो गया थर्टी सिक्स, और यहाँ पे कितना हो जाएगा थ्री टू द सिक्स, ठीक है। और नीचे क्या आ जाएगा हमारे पास टू हंड्रेड सिक्सटीन जो कि पहले से मौजूद है। अब टू हंड्रेड सिक्सटीन थर्टी सिक्स पे जाता है तो ये टू हंड्रेड सिक्सटीन है, इसको डिवाइड करके देख लेते हैं डायरेक्ट थर्टी सिक्स, तो यस ये जाता है तो सिक्स बच जाता है पीछे, ठीक है। तो इसलिए मैं सब करता हूँ कि एक साथ ही कैंसिल कर लो कैलकुलेटर से। तो थर्टी सिक्स वन ज़ा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स सिक्स ज़ा टू हंड्रेड सिक्सटीन होता है, तो यहाँ पे आ गया सिक्स, ठीक है। फर्दर आगे चलें तो अब इसको हम लिख सकते हैं square root six divide by six, ठीक है। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। ये आंसर क्यों हो जाएगा, क्योंकि आप देख सकते हो डिनोमिनेटर से रेडिकल का साइन रिमूव हो चुका है, तो it's mean ये Rationalize हो चुका है, जबकि क्वेश्चन में आप देख सकते हो कि यहाँ पे रेडिकल के साइन मौजूद थे, ठीक है। तो इस तरह से Part iii भी आपका मुकम्मल हुआ। फोर की तरफ चलते हैं। तो पार्ट नंबर फोर आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। इस क्वेश्चन को कैसे Rationalize करेंगे, तो देखिए ये क्वेश्चन जो है पिछले क्वेश्चन से थोड़ा मुख्तलिफ है। कैसे, मैं आपको दोबारा से दिखाता हूँ सारे क्वेश्चंस, तो आप देख सकते हो। आप पहले क्वेश्चन के अंदर डिनोमिनेटर में सिर्फ एक नंबर था, दूसरे में भी, तीसरे में भी, ठीक है। लेकिन फोर्थ पार्ट के अंदर आप देखें तो इधर दो नंबर हैं, ठीक है, यानी दो टर्म हैं, एक थ्री और एक टू स्क्वायर रूट फाइव, ठीक है। तो जब भी इस तरह के क्वेश्चन आए तो Rationalize करने का तरीका अलग होगा, और जब भी इस तरह के नंबर आए तो आप लोग सीख चुके हो कि रेडिकल के नंबर को मल्टीप्लाई करो और डिवाइड करो, तो वो इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करने का तरीका है। लेकिन इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका क्या होगा, अब सवाल ये पैदा होता है। तो देखिए इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व, बाकी सारे क्वेश्चन आप देखें तो ये दो टर्म वाले हैं, इधर भी, इधर भी, इधर भी, इधर भी। तो अगर इस तरह के क्वेश्चंस आएंगे तो आप Rationalize करने के लिए कॉन्जुगेट का इस्तेमाल करेंगे। अब कॉन्जुगेट किसे कहा जाता है, मैं दोबारा से याद दिला देता हूँ जिनको नहीं याद, सेकंड चैप्टर में आपने पढ़ा था। जैसे यहाँ पे ये लिखा हुआ है ना, तो कॉन्जुगेट का मतलब होता है कि दरमियान वाली वैल्यू को बदल देना। जैसे इसका कॉन्जुगेट क्या होगा, थ्री माइनस टू स्क्वायर रूट फाइव, ठीक है। तो आ, ये जो है इसका कॉन्जुगेट है। कैसे पता चला कॉन्जुगेट है? क्योंकि कॉन्जुगेट में दरमियान वाली वैल्यू बदलते हैं। अगर प्लस हो तो माइनस कर दो, और अगर यहाँ पे माइनस होता तो मैं इसे प्लस कर देता, ठीक है। तो सीखने वा-, बताने वाली या सीखने वाली बात क्या है कि आप इसका कॉन्जुगेट लेंगे और उस कॉन्जुगेट को एक बार मल्टीप्लाई करवा देंगे और एक बार डिवाइड करवा देंगे, बस ये मुख्तलिफ बात है, बाकी क्वेश्चन तो वैसे ही सॉल्व होगा, ठीक है। तो I hope समझ गए होंगे आप आ, कि इसमें क्या करना है कि आपको जब भी दो टर्म वाला क्वेश्चन आए और Rationalize करना हो डिनोमिनेटर को, तो आप इसके कॉन्जुगेट से एक बार मल्टीप्लाई करवा देंगे और एक बार डिवाइड करवा देंगे, ठीक है। तो अभी मैं करवा के दिखाऊंगा तो आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो इसे Rationalize करते हैं, सॉल्व करते हैं, तो उसके लिए यहाँ पे लिखा मैंने सोल्यूशन। क्वेश्चन को दोबारा से लिखूँ तो यहाँ पे है one divide by three plus two square root five, ठीक है। अब हम आ, इसके कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई और डिवाइड करवा देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा one divide by three plus two square root five multiply, conjugate में मिडल वैल्यू बदल जाती है तो ये हो जाएगा three minus two square root five, ये इसका कॉन्जुगेट मल्टीप्लाई करवा दिया, डिवाइड भी करवा देते हैं, three minus two square root five, ठीक है। अब हम आगे चलें तो अब हम नोमिनेटर नोमिनेटर से मल्टीप्लाई होता है और डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई होता है, तो is equal to one divide by three minus two square root five, तो ये ऊपर वाले दो नोमिनेटर आपस में मल्टीप्लाई हो गए, नीचे वाले को करेंगे तो अब आप देखिए यहाँ पे डायरेक्ट करूँगा मैं क्या कि देखिए आ, ये क्या है, three plus two under root या स्क्वायर रूट फाइव, ठीक है, और ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, ठीक है, तो ये क्या है three minus two square root five. अब अगर आप ध्यान से देखो तो फार्मूला बन रहा है कौन सा, ए प्लस बी, ठीक है, और ए माइनस बी, ठीक है, तो वो किसके बराबर होता है, A square minus B square के, ठीक है। तो क्यों अब मैं ये वाला फार्मूला यहाँ पे लगाऊंगा, उम्मीद करता हूँ समझ जाएंगे आप, आ, क्योंकि पिछले एक्सरसाइजेज में प्रैक्टिस की है कि जब भी कोई आ, एक जैसी वैल्यूज़ प्लस और माइनस आपस में हो रही हो तो आप वहाँ पे आ, फार्मूला लगा सकते हैं। तो फार्मूला होता है A square minus B square, तो इसके अकॉर्डिंगली मैं इसको कैसे लिखूँगा, इसको मैं लिख लूँगा यहाँ पे थ्री होल का स्क्वायर, दरमियान में फार्मूले के अकॉर्डिंग माइनस था तो माइनस लिख लूँगा, और यहाँ पे two square root five whole का स्क्वायर, और फिर क्वेश्चन सॉल्व कर लूँगा, ठीक है। तो इस तरह से मैं चीज़ करने जा रहा हूँ, तो आप, आप लोग समझ लीजिएगा। तो यहाँ पे डायरेक्ट लिखूँ तो थ्री होल का square minus two square root five whole का स्क्वायर। क्यों? क्योंकि एक बार ये प्लस था और एक बार ये माइनस था, ठीक है। अब ये करने के बाद इसको हम आगे कंटिन्यू करेंगे। आगे कंटिन्यू करें तो वन के साथ तो ये मल्टीप्लाई होके वैसे का वैसे ही रह जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिख लेंगे three minus two square root five, ठीक है। स्क्वायर रूट सही नहीं लिखा गया, ये स्क्वायर रूट फाइव और डिवाइड बाय नीचे आ जाएगा थ्री थ्री का कितना होता है नाइन, और यहाँ पे two square root five whole का स्क्वायर कितना हो जाएगा, टू का स्क्वायर कितना होता है फोर, तो ये आ जाएगा फोर, और मल्टीप्लाई स्क्वायर रूट फाइव का जब स्क्वायर लेंगे तो ये इससे कैंसिल हो जाएगा, तो ओनली क्या बच जाएगा, ओनली बच जाएगा हमारे पास फाइव, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ फोर, और क्या करूँ डायरेक्ट कर दूँ या चलो हम ऐसा करते हैं, इसको मैं अलग-अलग कर लेता हूँ वीक बच्चों के लिए, यहाँ पे इसको ऐसे कर लेता हूँ। चलो एक स्टेप ज़्यादा होगा लेकिन आप लोग समझ पाओगे इस चीज़ को, या आपका टीचर एटलीस्ट समझ पाएगा। और इसके बाद आगे अगर चलें तो ऊपर तो वैसे का वैसा रहेगा, three minus two square root five divide by, अब देखिए नाइन माइनस ये इससे कैंसिल हो जाएगा, यानी five multiply square root five whole का स्क्वायर है, तो ये इससे कैंसिल हो जाएगा तो पीछे फोर मल्टीप्लाई बाय फाइव बच जाएगा, और फाइव फोर से कितना होता है ट्वेंटी, तो पीछे हमारे पास ट्वेंटी आ जाएगा। तो इसलिए मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ इस पूरे का एक ही बार आंसर, ठीक है, वो क्या लिखूँगा ट्वेंटी, ठीक है। और इस रफ़ अमल को यहाँ से मैं मिटा देता हूँ। अब ये लिखने के बाद पीछे क्या आ जाएगा, three minus two square root five divide by twenty में से नाइन गए तो अलेवन बच जाएंगे, तो यहाँ पे माइनस अलेवन बच गया। अब इस माइनस अलेवन को कैसे आप लिखोगे, ऐसे नहीं, आप इसको लिख लेंगे minus one divide by eleven, और यहाँ पे लिख लीजिए three minus two square root five. काफ़ी बच्चे कह रहे होंगे सर ये वन कहाँ से आ गया। वैसे ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, लेकिन आ, जब भी जैसे अगर कहीं पे लिखा हुआ है ए डिवाइड बाय बी, ठीक है, तो इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ A multiply one divide by B, ठीक है। और अगर जैसे यहाँ पे माइनस है, जैसे अगर मैं यहाँ पे लिख दूँ फोर डिवाइड बाय फिफ्टी सेवन, ठीक है, माइनस फिफ्टी सेवन, तो आ, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, ये one divide by minus fifty seven multiply by four, ठीक है। तो अब ये माइनस नीचे था डिनोमिनेटर ऊपर माइनस यहाँ पे हो या फिर आप इसको यहाँ पे लिख लो तो आपका बात एक ही रहेगी, ठीक है। तो ये मल्टीप्लाई फोर हो जाएगा। तो इस तरह से ये अगर यहाँ पे हो तो इस तरह से बाहर निकाल सकते हैं। ऊपर वन इसलिए आया क्योंकि नीचे माइनस अलेवन मौजूद है। अब जब नीचे डिनोमिनेटर में माइनस हो तो आप यहाँ पे भी लगा सकते हो, ठीक है। और ये हिस्सा हमने अलग कर दिया, तो यही आपका आंसर है। और क्वेश्चन में क्या करने को बोला गया था, Rationalize the denominator. तो अभी आप ध्यान दीजिए, कि डिनोमिनेटर कौन सा था हमारे पास, बल्कि ऊपर ही दे लीजिए, ये तो आंसर है। नीचे हमारे पास कोई भी रेडिकल के साइन के साथ नंबर मौजूद नहीं है, that's why कि ये Rationalize हो चुका है, जबकि क्वेश्चन में आप देख सकते हो इधर रेडिकल का साइन मौजूद था। तो इस तरह से आप इस तरह के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो चलिए पार्ट नंबर फाइव करते हैं। तो पार्ट नंबर फाइव आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, ये भी बिल्कुल वैसे ही होगा। इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले सोल्यूशन लिखा, उसके बाद क्या है fifteen divide by square root thirty one minus four आ गया, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, इसके आ, यानी डिनोमिनेटर का कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई और डिवाइड करवाना है, तो ऊपर फिफ्टीन वैसे का वैसा और नीचे आ जाएगा square root thirty one minus four multiply square root thirty one plus four, ये इसका कंजुगेट हो गया। दरमियान वाली वैल्यू बदल गई माइनस प्लस में, और इसको इसके साथ डिवाइड भी मल्टीप्लाई भी करवा दिया और डिवाइड भी करवा दिया कॉन्जुगेट को। अब हम ऊपर वाले नंबर को आपस में मल्टीप्लाई करवाएं नोमिनेटर्स को, तो फिफ्टीन मल्टीप्लाई हो जाएगा thirty one square root plus four के साथ, और नीचे वाले जो हैं अब आप देखिए एक बार ये आ, पूरा माइनस में है और एक बार ये पूरा प्लस में है, तो अब ये फार्मूला लग गया ए स्क्वायर और बी स्क्वायर वाला, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ, थर्टी वन होल का स्क्वायर। अगर ये चीज़ समझ में नहीं आ रही तो पार्ट नंबर फोर को देखिए, उसमें मैंने फार्मूले के अकॉर्डिंगली यानी फार्मूले को सामने रख के बताया है कि कैसे सॉल्व हुआ है, ठीक है। यहाँ पे बता ही देता हूँ, ए प्लस बी और ए माइनस बी हो तो हम A square minus B square लिख सकते हैं, ठीक है। तो अब आप अगर यहाँ पे देखेंगे तो ये एक बार आप माइनस में है और ये एक बार प्लस में है, इसीलिए मैं इसको इस फार्मूले की शक्ल में लिख रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस और यहाँ पे आ जाएगा फोर होल का स्क्वायर, ठीक है। तो ये हमारे पास यहाँ पे फार्मूला लग गया। फार्मूला लगने के बाद आगे अगर चलें तो ये क्या हो जाएगा, ये फिफ्टीन अंदर मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो हम ऐसा करते हैं मल्टीप्लाई अभी नहीं करते क्योंकि ये नंबर जो है नीचे वाले नंबर से कैंसिल हो सकते हैं, तो नीचे वाले नंबर के स्क्वायर रूट ख़त्म करते हैं, इसको वैसे का वैसा ही लिखे रहने देते हैं, फाइव और ये into square root thirty one plus four, और नीचे हमारे पास है थर्टी वन का ये स्क्वायर इससे कैंसिल, तो पीछे बच जाएगा ओनली थर्टी वन और माइनस फोर, फोर द कितना होता है सिक्सटीन, तो यहाँ पे आ जाएगा सिक्सटीन, ठीक है। फर्दर आगे चलें तो ये हो जाएगा फिफ्टीन और यहाँ पे आ जाएगा इंटू थर्टी वन प्लस फोर, और इकतीस में से सोलह गए तो कितने बच गए, कैलकुलेटर हमें चाहिए होगा, तो ये आ गया हमारे पास कैलकुलेटर, और थर्टी वन में से हमें निकालने हैं सिक्सटीन, तो ये सिक्सटीन निकाले तो पीछे फिफ्टीन ही बच जाता है, ठीक है। तो इससे तो हमारा काम और आसान हो गया। तो यहाँ पे आप लिखेंगे फिफ्टीन और इधर अब आप फिफ्टीन फिफ्टीन से कैंसिल कर दो और ये square root thirty one plus four ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसके नीचे कुछ नहीं है, यानी इसका डिनोमिनेटर नहीं है, तो it's mean इसके नीचे वन है और आ, हमारा नीचे से रेडिकल का साइन ख़त्म करना ही मकसद था, तो वो ख़त्म हो चुका। तो अब आप देख सकते हो कि यहाँ पे रेडिकल का साइन था और इधर मौजूद आंसर में नहीं है और हमने इसको कंजुगेट के मेथड को इस्तेमाल करते हुए सॉल्व कर लिया, ठीक है। सिक्स की तरफ चलते हैं। तो पार्ट नंबर सिक्स आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है, इसे सॉल्व करें तो सॉल्व करने के लिए यहाँ पे सबसे पहले तो सोल्यूशन लिखा। सोल्यूशन लिखने के बाद two divide by square root five minus square root three, तो इसके कंजुगेट से मल्टीप्लाई और डिवाइड करवाएं तो two divide by square root five minus square root three multiply square root five plus square root three, तो square root five plus square root three, तो मल्टीप्लाई और डिवाइड करवा दिया कंजुगेट से। ऊपर वाले टू को मल्टीप्लाई हो जाएगा numerator square root five plus square root three के साथ, और नीचे वाले आपस में मल्टीप्लाई होंगे तो आ, अब देखिए दोनों एक जैसे हैं, दरमियान में सिर्फ सिंबल का फ़र्क है, तो यहाँ पे फार्मूला लग जाएगा ए स्क्वायर बी स्क्वायर वाला, तो यहाँ पे आ जाएगा फाइव होल का स्क्वायर माइनस थ्री होल का स्क्वायर, ठीक है। फर्दर आगे चलें तो अब ये कैसे सॉल्व करेंगे, तो ऊपर वाला वैसे का वैसा रहने देते हैं, तो यहाँ पे आ जाएगा टू और इधर आ जाएगा square root five plus square root three, और नंबर को रहने देते हैं क्योंकि नीचे वाले ये स्क्वायर रूट से कैंसिल होगा तो नंबर ही बच जाएगा, तो ये कैंसिल होगा तो ये बच जाएगा इधर फाइव माइनस थ्री, ठीक है। तो ये हो जाएगा टू और इधर आ जाएगा स्क्वायर रूट सॉरी फाइव है पहले, तो five plus square root three और नीचे पाँच में से तीन गए तो दो बच जाएगा, ठीक है, जो कि अब नज़र आ रहा होगा आपको। और यहाँ पे टू टू से कैंसिल हो जाएगा तो square root five plus square root three, यही हमारा आंसर होगा। आप देख सकते हो नीचे कोई रेडिकल का नंबर नहीं है, तो ये भी आसान सा था, उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। तो पार्ट नंबर सेवन आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। इसे सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो इधर लिखा जाएगा सोल्यूशन, और सोल्यूशन लिखने के बाद अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले क्वेश्चन को उतार लेते हैं। स्क्वायर रूट थ्री माइनस वन और नीचे डिवाइड बाय आ जाएगा स्क्वायर रूट थ्री प्लस वन, ठीक है। इसके बाद नीचे वाले डिनोमिनेटर के कंजुगेट से मल्टीप्लाई और डिवाइड करवाएंगे तो इक्वल का साइन डाल दीजिए, square root three minus one divide by square root three plus one, ठीक है। तो इसका कंजुगेट लेंगे तो मल्टीप्लाई करवाएं तो स्क्वायर रूट थ्री प्लस था तो माइनस आ जाएगा कंजुगेट में, और यहाँ पे आ जाएगा square root three minus one, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ऊपर जो है वो एक जैसी वैल्यूज़ है, यानी कि ये तो मालूम है ऊपर को ऊपर के साथ मल्टीप्लाई होगा, नीचे वाले डिनोमिनेटर्स आपस में मल्टीप्लाई होंगे। तो यहाँ पे है square root three minus one और square root three minus one, ठीक है। तो ये दोनों एक जैसे हैं तो इसलिए मैं यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ, square root three minus one whole का स्क्वायर, ठीक है। I hope ये चीज़ पता होगी, जैसे कि ए प्लस बी होता है, ठीक है, और ए प्लस बी होता है, तो इसको हम टू टाइम्स है तो a plus b same values हैं तो ए प्लस बी होल का स्केयर लिख सकते हैं। तो ऊपर वाले को इस तरह मैं होल का स्केयर लिख लूँगा और नीचे वाले तो आपको पता ही है कि मैं इसको मिटा लूँ एक बार, फिर बताता हूँ। नीचे जो है एक बार प्लस में वैल्यू है और एक बार माइनस में है और सेम वैल्यूज़ है तो नीचे कौन सा फार्मूला लग जाएगा, ए स्केयर बी स्केयर वाला। तो मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ square root three minus one whole का स्केयर, ठीक है, और डिवाइड बाय यहाँ पे आ जाएगा स्केयर रूट थ्री होल का स्केयर माइनस वन होल का स्केयर, ठीक है। तो दोनों फार्मूलाज हमारे बन गए। अब इन फार्मूलाज को खोलेंगे तो ये क्या हो जाएगा, तो देखिए इधर साइड में ओपन करता हूँ ताकि आप लोग इस चीज़ को आ, समझ सको। देखिए फार्मूला कौन सा होता है, पहले तो आपको ये पता होना चाहिए ए माइनस बी होल का स्केयर ये किसके इक्वल होता है, ये होता है ए स्केयर, उसके बाद प्लस बी स्केयर, और फिर दरमियान में अगर प्लस हो तो प्लस टू ए बी होता है और अगर माइनस हो तो माइनस टू ए बी होता है। तो यहाँ पे माइनस है तो इसलिए माइनस टू ए बी, ठीक है, ये वाला फार्मूला लग जाएगा। और अब हमारे पास ए और बी की जगह क्या है, ये वाली वैल्यूज़ हैं, तो इसको भी यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एक बार। आ, यहाँ पे है square root three minus one whole का स्केयर, तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास, ये हो जाएगा हमारे पास, आप देखिए सबसे पहले एक फर्स्ट टर्म होल का स्केयर होता है, ठीक है, तो यहाँ पे आप लिख लीजिए स्केयर रूट थ्री होल का स्केयर, उसके बाद सेकंड टर्म का स्केयर होता है, ठीक है, तो यहाँ पे आ जाएगा प्लस, ठीक है, सेकंड टर्म क्या है हमारे पास, वन है, तो वन होल का स्केयर आ जाएगा। उसके बाद दरमियान में इनके माइनस है, ठीक है, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस टू, फर्स्ट टर्म क्या है हमारे पास स्केयर रूट थ्री और लास्ट टर्म क्या है हमारे पास वन। तो I hope formulas put करने आते होंगे तो आप ये समझ जाओगे। अब ये स्केयर स्केयर रूट से कैंसिल हो जाएगा तो पीछे थ्री बच जाएगा और यहाँ पे प्लस वन आ जाएगा और इधर माइनस नंबर नंबर से मल्टीप्लाई होता है तो टू वन ज़ा टू हो जाएगा और ये ऐसे आ जाएगा और इन दी एंड फिर फोर माइनस टू ऐसे आ जाएगा। तो मैंने सारा ही सॉल्व करके दिखा दिया यहाँ पे, ठीक है। तो मैं साथ साथ करता जाता हूँ आप लोगों को, I think इसको मिटा दूँ, इसको मिटा देता हूँ ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो, जितना साफ चलो फार्मूला लिखे रहने देते हैं, ठीक है। तो ये फार्मूला हमारा आप साथ देखते रहिएगा। तो इसको मैं अब फार्मूले के शेप में अगर ओपन करूँ, एक लाइन छोड़ के लिख लेते हैं ताकि आप लोग इजीली समझ सको। आ, तो ये हो गया फर्स्ट टर्म होल का स्केयर माइनस वन होल का स्केयर, सॉरी प्लस आता है, ठीक है, जैसे फर्स्ट और लास्ट टर्म तो प्लस के साथ होती हैं, फिर दरमियान में माइनस हो तो फिर माइनस आता है। तो माइनस टू फर्स्ट टर्म क्या है हमारे पास square root three, last term क्या है वन, ठीक है। तो ये ऊपर फार्मूला ओपन कर दिया मैंने और आ, नीचे जो होगा स्केयर स्केयर रूट से कैंसिल हो जाएगा तो आ, पीछे बच जाएगा थ्री और वन का स्केयर वन ही होता है तो यहाँ पे वन आ गया, ठीक है। तो अब मैं इस साथ वाले को, मेरे रफ अमल को मिटा सकता हूँ। अब इसके बाद जो है आगे अगर चलें तो अब हम क्या करेंगे, आ, जैसे पहले बताया था स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल हो जाएगा, तो three plus one minus two one ज़ा टू होगा और यहाँ पे स्क्वायर रूट थ्री बच जाएगा। और नीचे हमारे पास क्या आ जाएगा, नीचे आ जाएगा थ्री में से वन गया तो टू। फर्दर आगे चलें तो थ्री और वन कितना होता है, फोर, तो यहाँ पे आ गया four minus two square root three divide by two. अभी सॉरी नज़र नहीं आ रहा आपको, आ, अब नज़र आ रहा होगा। आ, यानी मैंने क्या किया है आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आ, मैंने ये किया है कि थ्री और वन कितना होता है, फोर, तो यहाँ पे फोर आ गया और यहाँ पे minus two square root three था तो minus two square root three को वैसे का वैसा लिख लिया, नीचे टू था तो टू भी वैसे का वैसा ही आ गया, ठीक है। तो अब जो है आगे चलेंगे तो अब देखिए फर्दर भी ये सॉल्व हो सकता है क्योंकि टू और टू इन दोनों के अंदर से मैं कॉमन टू ले सकता हूँ, ठीक है, क्योंकि माइनस दरमियान में है तो कॉमन लिया जा सकता है। तो टू कॉमन ले लो तो अंदर बच जाएगा टू टू the four minus ये टू बाहर चला गया तो इधर बच जाएगा स्क्वायर रूट थ्री और नीचे आ जाएगा यहाँ पे टू, ठीक है। I hope ये चीज़ आपको आती होगी कॉमन लेना छोटी क्लासेस में, नहीं भी आता तो मैं बताऊं कि अगर दरमियान में प्लस माइनस हो और इधर भी कोई ऐसे नंबर हो इधर भी कोई ऐसे नंबर हो जो कि एक ही टेबल या पहाड़े के ऊपर डिवाइड होते हों, तो फिर उस टेबल को हम बाहर निकाल लेते हैं। जैसे ये और ये दोनों टू के ऊपर डिवाइड होते थे, टू के टेबल पे डिवाइड होते थे, तो इसलिए टू बाहर निकाल लिया और जो डिवाइड होने के बाद आंसर आया जैसे टू टू the four था तो टू यहाँ लिख लिया, टू वन ज़ा टू होता है तो वन हमेशा लिखते नहीं है, ठीक है, इसलिए आपको नज़र नहीं आ रहा है यहाँ पर, तो पीछे ये बच जाएगा, ऐसे कॉमन लिया जाता है, नहीं तो कॉमन लेना सीख सकते हो आप। तो उसके बाद आ, टू टू से एक जैसे ऊपर नीचे कैंसिल हो गया, टू वन ज़ा टू, तो पीछे हमारे पास क्या बच गया, आ, पीछे हमारे पास बच जाएगा two minus square root three. तो I hope ये क्वेश्चन भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आ, तो इसमें भी बस फार्मूला का इस्तेमाल करना आप लोगों को सीखना है। अगर फार्मूले के इस्तेमाल आते हैं तो आ, आप लोग इजीली इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो अगले की तरफ चलते हैं। तो पार्ट नंबर एट आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसे सॉल्व करें तो सॉल्व करने के लिए इधर सबसे पहले लिखा जाएगा सोल्यूशन, और सोल्यूशन लिखने के बाद क्वेश्चन को एक बार उतारें तो square root five plus square root three divide by square root five minus square root three, ठीक है। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, आ, हम नीचे वाले के कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई डिवाइड करते हैं, तो square root five plus square root three divide by square root five minus square root three multiply square root five. अब कॉन्जुगेट क्या आ जाएगा, माइनस है नीचे तो ऊपर प्लस आ जाएगा, ठीक है। तो plus square root three divide by square root five plus square root three, ठीक है। फर्दर इसको आगे चलाएं तो ऊपर वाले सेम है पिछले क्वेश्चंस की तरह, तो मैं लिख सकता हूँ square root five plus three सॉरी स्क्वायर रूट है, होल का स्क्वायर, और नीचे जो है अब आप देख सकते हो, अब तो डायरेक्ट समझ में आ जाए, ये दोनों सेम वैल्यूज़ हैं, बस दरमियान में प्लस माइनस का फ़र्क है। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ, सॉरी, स्क्वायर रूट फाइव होल का square minus square root three whole का स्क्वायर, ठीक है। फर्दर आगे चलें तो अब हम क्या फार्मूला ओपन करें, फार्मूला ओपन करेंगे square root five plus square root three, ये है ना, तो मैं साइड में कर देता हूँ। तो सबसे पहले फर्स्ट टर्म का स्क्वायर, उसके बाद प्लस लास्ट टर्म का स्क्वायर, ठीक है, और उसके बाद प्लस, पिछले क्वेश्चन में फार्मूला का इस्तेमाल बताया इसलिए यहाँ पे मैं डायरेक्ट ही कर रहा हूँ। तो यहाँ पे प्लस है तो दरमियान में plus A B, A B की जगह अंडर रूट फाइव है और स्क्वायर रूट थ्री है, ठीक है। तो ये हमारे पास किसके आ जाएगा, स्क्वायर रूट स्क्वायर से कैंसिल, इधर भी कैंसिल, इधर आ जाएगा टू फाइव मल्टीप्लाई बाय थ्री, ऐसे करके कुछ आ जाएगा, ठीक है। तो मैं आपको रफ़ अमल में बता दिया, फिर दोबारा यहाँ पे भी सॉल्व होगा। आ, जिनको ये चीज़ें मुश्किल लगती हैं वीडियो को आगे कर सकते हैं डबल टैप करके, ऐसा कोई मसला है नहीं। लेकिन वीक बच्चों को मेन मकसद वीडियोस बनाने का वो है जिनको समझ में नहीं आता उनको समझ में आए। तो फार्मूला फर्स्ट टर्म का स्क्वायर, लास्ट टर्म का स्क्वायर प्लस फर्स्ट टर्म क्या है square root five, last term क्या है स्क्वायर रूट थ्री, ठीक है। तो ऊपर हमने फार्मूला ओपन कर लिया, फार्मूला ओपन करने के बाद नीचे जो है स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल तो फाइव, स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल तो ओनली थ्री, ठीक है। तो अब इसको नीचे लेकर जाते हैं और फर्दर इसको आगे बढ़ाएं तो स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल हो जाएगा ये वाला, तो पीछे बच जाएगा ओनली फाइव, और इधर भी ये स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल हो जाएगा तो पीछे बच जाएगा ओनली थ्री, तो फाइव प्लस थ्री, उसके बाद यहाँ पे प्लस टू ये वाला, ठीक है। और फाइव और थ्री दोनों स्क्वायर रूट में है तो मैं दोनों को इकट्ठा भी लिख सकता हूँ, फाइव मल्टीप्लाई बाय थ्री। अब हम आ, नीचे इसके क्या था, फाइव में से थ्री गया कि तो कितना बचता है टू, ठीक है। अब इसको फर्दर आगे लेके चलें तो आ, ये दोनों आपस में ऐड हो रहे हैं, ठीक है। ये इसके साथ तो ये रूट वाला हिस्सा है तो इसलिए इसको ऐड नहीं कर सकते, इन दोनों नंबर्स को ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पे आ जाएगा पाँच छः सात आठ प्लस टू स्क्वायर रूट और फाइव थ्री तक कितना होता है फिफ्टीन, तो यहाँ पे अंदर आ गया फिफ्टीन और डिवाइड बाय नीचे हमारे पास टू चल रहा है तो टू दोबारा लिख देंगे। फर्दर आगे चलाएँ तो अब इसमें और इसमें क्या कॉमन है, टू कॉमन है, क्योंकि टू के टेबल पे ये भी जाता है और ये हिस्सा भी टू के टेबल पे चला जाता है, तो टू कॉमन लिया जा सकता है, तो टू कॉमन ले लेते हैं। तो जैसे ही टू कॉमन लेंगे तो टू फोर ज़ा एट, अंदर फोर आ जाएगा, प्लस टू वन ज़ा टू, वन लिखते नहीं है तो डायरेक्टली हम स्क्वायर रूट फिफ्टीन जो है यहाँ पे लिख लेंगे, ठीक है। और नीचे जो है हमारे पास क्या पहले से बचा हुआ टू, तो अब ये टू और ये टू ऊपर नीचे हैं तो ये दोनों एक दूसरे से कैंसिल हो सकते हैं और पीछे बच जाएगा फोर प्लस स्क्वायर रूट फिफ्टीन और यही हमारा पास आंसर होगा, ठीक है। आप देख सकते हो नीचे कोई रेडिकल का सिंबल नहीं है, ठीक है। तो इस तरह से ये पहला क्वेश्चन मुकम्मल हो गया, ठीक है। उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। अगले की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टू आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। इसमें क्या बोला जा रहा है, find the conjugate of x plus square root y, कि आपने कॉन्जुगेट मालूम करना है इस तरह के तमाम क्वेश्चंस का, आप ये समझ सकते हो, ठीक है। या एक्स वाई जो है वो जर्नल फॉर्म में बता रहा है कि यानी सारे क्वेश्चन इसी तरह के तो हैं अगर आप देखो तो ध्यान से, ठीक है। तो बेसिकली आसान लफ्ज़ों में ये कि आपने कॉन्जुगेट मालूम करना है इन सब का वन बाय वन। तो कॉन्जुगेट आप पिछले क्वेश्चन में भी मालूम करना सीख चुके हो, सेकंड चैप्टर के अंदर भी सीख चुके हो, तो वो तो आसान सा है मालूम करना। तो मैं इस क्वेश्चन को लिख के सॉल्व करूँगा तो आप लोगों को उम्मीद है साथ साथ समझ में आती रहेगी। फिर भी जर्नली बता देता हूँ कि कॉन्जुगेट का मतलब होता है आ, दो टर्म के दरमियान वाला सिंबल जो है उसे चेंज करने को बोला जाता है कॉन्जुगेट करना, ठीक है। जैसे आ, मैं लिखता हूँ, पहला क्वेश्चन लिखता हूँ फिर बताता हूँ आपको। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लिखेंगे सोल्यूशन, और सोल्यूशन लिखने के बाद आ, जैसे कि इस पहले पार्ट का कॉन्जुगेट मालूम करना है तो मुख्तलिफ तरह से सॉल्व किया जा सकता है, लेकिन आसान तरीका यही है कि आप लिख दीजिए साथ में, आ, तो आपको आ, आसान उसी वक्त ख़त्म हो जाएगा। जैसे पहले पार्ट में कॉन्जुगेट मालूम करना है तो आप यहाँ पे लिख दीजिए कॉन्जुगेट ऑफ थ्री प्लस, मैं कलर चेंज करके इसलिए लिख रहा हूँ, आपने नहीं लिखना कि आप लोग आ, देख सको कि आ, क्या चेंज हुआ है, ठीक है। लेकिन आप कलर चेंज मत करिएगा, ठीक है। मैं समझाने के पॉइंट ऑफ व्यू से कलर चेंज कर रहा हूँ। तो conjugate of three plus square root seven is कितना कॉन्जुगेट हो जाएगा, दरमियान वाला साइन जो है वो बदल दो तो ये हो जाएगा थ्री माइनस स्क्वायर रूट सेवन, ठीक है। तो बेसिकली ये इसका कॉन्जुगेट हो गया, प्लस को हमने माइनस में बदल दिया, ठीक है। तो सारे इसी तरह होंगे। जैसे मैं यहाँ पे सेकंड पार्ट लिख लूँ, सेकंड पार्ट जो है उसमें भी सबसे पहले लिखेंगे कॉन्जुगेट ऑफ, तो ये लिख लिया मैंने कॉन्जुगेट ऑफ, ठीक है। उसके बाद जो है क्वेश्चन हमारे पास क्या है, आ, ये है फोर माइनस स्क्वायर रूट फाइव, तो यहाँ पे आ जाएगा फोर माइनस स्क्वायर रूट फाइव, ठीक है। तो इसका हमने कॉन्जुगेट लेना है तो इसका कॉन्जुगेट हो जाएगा फोर प्लस स्क्वायर रूट फाइव, ठीक है। तो ये सेकंड पार्ट भी इस तरह मुकम्मल हुआ। इसी तरह थर्ड पार्ट की तरफ चले जाएंगे तो यहाँ पे एक लाइन छोड़ के पार्ट नंबर थ्री लिख लेते हैं। तो थ्री में भी कॉन्जुगेट ऑफ लिखेंगे सबसे पहले, तो ये मैंने कॉन्जुगेट ऑफ लिख लिया। और थर्ड पार्ट क्या टू प्लस स्क्वायर रूट थ्री है, तो यहाँ पे लिख लो टू प्लस स्क्वायर रूट थ्री, तो इसका कॉन्जुगेट लेंगे तो इसका कॉन्जुगेट हो जाएगा टू प्लस की जगह माइनस और ये स्क्वायर रूट थ्री, ठीक है। तो इस तरह से आपके तीन पार्ट हो गए। फोर्थ पार्ट क्या है, टू प्लस स्क्वायर रूट फाइव, तो इसको अब नीचे करना पड़ेगा, तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ Part number four conjugate of क्या क्वेश्चन था? Two plus square root five तो यहाँ पे आ जाएगा वाइट से ही कर देते हैं, अब तो समझ में आ गया two plus square root five यहाँ पे आ जाएगा इफ़ ये कि, कितना हो जाएगा? Two minus square root five ठीक है? तो ऐसे मैं कलर चेंज ही कर देता हूँ इस तरह आपको फ़र्क पता नहीं चलेगा कि आ, कौन सा था। यहाँ पे था two plus square root five जिसको आपने मिडिल वैल्यू चेंज करके ऐसे लिख दिया ठीक है? तो हमारे पास फोर्थ पार्ट भी मुकम्मल हुआ पार्ट नंबर फाइव है तो सबसे पहले आपको लिखना होगा कॉन्जुगेट ऑफ तो किसका कॉन्जुगेट मालूम करना है? ऊपर ये अब आप लोगों को यहाँ पे नज़र आ रहा होगा, ये रहा पार्ट नंबर फाइव तो फाइव प्लस के रूट सेवन था तो यहाँ पे आप लिख लो फाइव प्लस के रूट सेवन और इसका कॉन्जुगेट कितना हो जाएगा? आ, क्या हो जाएगा? Five minus square root seven ठीक है? तो पार्ट नंबर फाइव भी हुआ पार्ट नंबर सिक्स की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे लिख लेते हैं part number six conjugate of तो ये लिख लिया कॉन्जुगेट ऑफ सिक्स क्या है हमारे पास? फाइव फोर माइनस सॉरी अब नज़र आ रहा होगा four minus square root fifteen ठीक है? तो यहाँ पे लिख लो आप फोर माइनस स्क्वायर रूट फिफ्टीन और इसका कॉन्जुगेट क्या आ जाएगा? इसका कॉन्जुगेट आ जाएगा फोर प्लस स्क्वायर रूट फिफ्टीन ठीक है? तो सिक्स भी हो गया। इसके बाद सेवन की तरफ चलें तो ये पार्ट नंबर सेवन लिखा, लिख लेते हैं कॉन्जुगेट ऑफ तो पार्ट नंबर सेवन क्या है हमारे पास? ऊपर देखें तो पार्ट नंबर सेवन हमारे पास ये है सेवन माइनस स्क्वायर रूट सिक्स तो यहाँ पे लिख लेते हैं सेवन माइनस स्क्वायर रूट सिक्स और इसका कॉन्जुगेट कितना हो जाएगा? मिडल वैल्यू बदल दो तो सेवन प्लस स्क्वायर रूट सिक्स ठीक है? पार्ट नंबर एट जो कि आखिरी पार्ट है इसका, यहाँ पे भी लिख लेते हैं कॉन्जुगेट ऑफ तो एट पार्ट कौन सा है? नाइन प्लस स्क्वायर रूट टू तो यहाँ पे लिख लेते हैं नाइन प्लस स्क्वायर रूट टू और इसका कॉन्जुगेट लेंगे तो कितना आ जाएगा? ये आ जाएगा नाइन माइनस स्क्वायर रूट टू ठीक है? तो इस तरह से आप ये देख सकते हो सारे मैंने कॉन्जुगेट ले लिए। क्वेश्चन सॉल्व करने का तरीका मुख्तलिफ हो सकता है लेकिन आ, करना यही होता है कि आपका जो भी नंबर होता है उसका मिडल वैल्यू बदल दो आपका सवाल इस तरह से सॉल्व हो जाएगा ठीक है? तो चलिए आसान सा था सेकंड पार्ट तो सेकंड क्वेश्चन तो थर्ड की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है तो इस क्वेश्चन के थ्री पार्ट्स हैं जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो। क्वेश्चन आसान सा है कि इफ़ अगर x की वैल्यू ये हो टू माइनस के रूट थ्री तो फाइंड मालूम कर दीजिए वन डिवाइड बाय एक्स की वैल्यू ठीक है? तो पहला और दूसरा पार्ट तो एक जैसा ही है, पहले ये दो पार्ट कर लेते हैं, फिर तीसरे की तरफ भी चल लेंगे, ठीक है? आ, तो हम ऐसा करते हैं पार्ट नंबर वन जो है इधर लिख लेते हैं और फिर वन डिवाइड बाय एक्स की वैल्यू मालूम करते हैं। तो ये पार्ट नंबर वन जो है मैंने यहाँ पर लिख लिया वन डिवाइड बाय एक्स की वैल्यू मालूम करनी है तो कैसे मालूम करेंगे? सबसे पहले तो आप यहाँ पे लिख लेंगे सोल्यूशन। सोल्यूशन लिखने के बाद जो गिवन डेटा है या जो दी गई वैल्यू है वो आपके पास कौन सी है? एक्स की। तो यहाँ पे लिख लेते हैं x is equal to two minus square root three ठीक है? आ, उसके बाद अब जो वैल्यू मालूम करनी है वो कौन से मालूम करनी है? वन डिवाइड बाय एक्स ठीक है? तो देखिए अगर x बराबर हो टू के समझाने के लिए सिर्फ। अगर x बराबर हो दो के, ठीक है, तो वन डिवाइड बाय एक्स किसके बराबर हो जाएगा, वन डिवाइड बाय एक्स बराबर हो जाएगा वन डिवाइड बाय टू, ठीक है। अब कैसे हुआ, देखिए x to के इक्वल है तो जहाँ पे x है वहाँ पे हम क्या लिख देंगे, टू लिख देंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पे नीचे x था तो नीचे मैंने टू लिख दिया, ठीक है। ठीक इसी तरह इस चीज़ को आ, वीक बच्चों के लिए थोड़ा सा और कोशिश करूँ, आ, जैसे x बराबर है आ, अगर मैं लिख दूँ सी के, ठीक है, तो वन डिवाइड बाय एक्स किसके बराबर हो जाएगा, वन डिवाइड बाय सी के। तो मतलब ये कि x की जगह x की वैल्यू लिख दो तो वो वन डिवाइड बाय एक्स हो जाता है। अब जैसे हमारे पास क्वेश्चन में है x equal to two minus square root three, ठीक है, तो वन डिवाइड बाय एक्स किसके इक्वल हो जाएगा, वो हो जाएगा one divide by two minus square root three. तो अब क्वेश्चन में ये बोला गया है वन डिवाइड बाय एक्स की वैल्यू मालूम कर लो, तो इस तरह से तो ये बिल्कुल आसान सा हो गया, वैल्यू मालूम हो गई क्या। तो पहले हम इतना क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं, उसके बाद मैं आगे बताऊंगा कि क्यों हम इसको फर्दर आगे सॉल्व करेंगे। जैसे x की वैल्यू ये हो गई तो आप यहाँ पे लिख लीजिए one divide by x is equal to कितना हो जाएगा, one divide by two minus square root three, ठीक है। अब हमारे पास आ, ये आ गई। अब कोई भी आंसर जो है वो नीचे सर्ड या फिर कह लो कि रेडिकल की फॉर्म में नहीं लिख सकते। जो सिंपलेस्ट फॉर्म होती है आ, उसमें ये रेडिकल का साइन नीचे से ऊपर की तरफ लेकर जाया जाता है। इसीलिए पिछले क्वेश्चंस में आपने ये सब चीज़ें सीखी हैं कि नीचे से रेडिकल का साइन कैसे ख़त्म करेंगे। तो वन डिवाइड बाय एक्स की वे, की वैल्यू कौन सी होगी, वन डिवाइड बाय एक्स की वैल्यू जो कि आंसर होगी वो एक ऐसी वैल्यू होगी जिसमें रेडिकल का साइन ऊपर तो हो लेकिन नीचे ना हो, तो वो वन डिवाइड बाय एक्स की वैल्यू होगी। और ऐसा क्यों? क्योंकि सिंपलेस्ट फॉर्म में नीचे रेडिकल जो है वो उसका सिंबल नहीं होता, ठीक है। तो इतनी डिटेल I think काफ़ी है। अब नीचे से रेडिकल का साइन ख़त्म करना आपने पिछले क्वेश्चन में ही सीखा है। हम क्या करते हैं, नीचे वाले डिनोमिनेटर का कॉन्जुगेट लेके उसको मल्टीप्लाई और डिवाइड करवा देते हैं, ठीक है। तो वही काम यहाँ पे करेंगे। तो one divide by two minus square root three था तो मल्टीप्लाई करवा देंगे two plus square root three के साथ और फिर डिवाइड भी करवा देंगे two plus square root three के साथ। अब ये क्या हो जाएगा, ऊपर वाला नॉमिनेटर्स आपस में मल्टीप्लाई होंगे तो वन के साथ मल्टीप्लाई होने के बाद ये वैसे का वैसा ही खाली वन लिख लो वीक बच्चों के लिए, या डायरेक्ट ऐसे भी लिख सकते हो, ये चीज़ तो समझ में आ ही गई होगी, ठीक है, ऐसे ही लिख लेते हैं। तो खाली ये बच जाएगा और ये बचने के बाद नीचे जो है अब आप देखिए ये दोनों सेम वैल्यूज़ हैं, बस दरमियान में प्लस और माइनस का फ़र्क है। तो यहाँ पे कौन सा फार्मूला लगेगा, ए माइनस बी और ए प्लस बी किसके इक्वल होता है, A square minus B square. तो ये वाला फार्मूला जो है यहाँ पर अप्लाई हो जाएगा पिछले क्वेश्चंस की तरह। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे टू होल का square minus square root three whole का स्केयर। फर्दर हम इसको आगे चलाएंगे तो ये two plus square root three वैसे का वैसा, और नीचे जो है क्या आ जाएगा, टू टू द कितना होता है फोर, और दरमियान में माइनस है, स्केयर स्केयर रूट से कैंसिल हो जाएगा तो थ्री आ जाएगा, ठीक है। इसको फर्दर आगे चलाएं तो ये हो जाएगा two plus square root three divide by four में से थ्री गया तो पीछे वन बच गया। अब वन डिनोमिनेटर में नीचे लिखते नहीं है, यानी होता है लिखते नहीं है। जैसे प्लस टू होता है तो हम खाली टू लिख लेते हैं, तो इसी तरह जब टू अगर कहीं पे लिखा हो तो उसके नीचे भी हमेशा वन होता है, लेकिन हमेशा क्या लिखते हैं, सिर्फ टू ही लिखते हैं। तो नीचे वन जो है उसकी वैल्यू को लिखते नहीं, और लेकिन वो होता है, यानी इस चीज़ को हम ऐसे भी लिख सकते हैं टू प्लस स्क्वायर रूट थ्री, ठीक है, और ये हमारे पास आंसर आ जाएगा। तो उसने बोला था आपको क्या कि वन डिवाइड बाय एक्स की वैल्यू मालूम करो, तो ये हमारे पास वन डिवाइड बाय एक्स है, ठीक है, यहाँ पे ये सीधा चलता चला आ रहा है, ठीक है। तो आ, कैसे वन डिवाइड बाय एक्स है, आ, देखिए इस वैल्यू में नीचे रेडिकल का साइन आ, जो है वो मौजूद है, लेकिन अब जब वन डिवाइड बाय एक्स की ये वाली वैल्यू देखेंगे तो इसमें रेडिकल का साइन मौजूद आ, नहीं है इसके डिनोमिनेटर में, ठीक है। That's why कि ये वन डिवाइड बाय एक्स की सिंप्लीफाइड वैल्यू कहलाएगी। तो इस तरह से आसान सा था, पिछले क्वेश्चंस की तरह ही है कि आप क्या करेंगे, आप सिंपल एक्स की वैल्यू जो है उसको वन डिवाइड बाय एक्स यानी कि इस फॉर्म को इस फॉर्म में लिख दीजिए और बस सिंपल कॉन्जुगेट लेके मल्टीप्लाई डिवाइड करवा के इसे हल कर लीजिए। तो Part ii भी बिल्कुल ऐसा ही होगा, उसको लिख के सॉल्व करते हैं। तो Part ii आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है, ये भी बिल्कुल वैसे ही है। इसे सॉल्व करो तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो इधर लिखा जाएगा सोल्यूशन। सोल्यूशन लिखने के बाद x की वैल्यू क्या है हमारे पास, फोर माइनस के रूट सेवनटीन, ये लिख लिए तो वन डिवाइड बाय एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, one divide by four minus square root seventeen, ठीक है। अब हम यानी कि x की वैल्यू जो है वन डिवाइड बाय एक्स की वैल्यू वो वैल्यू होती है जिसमें नीचे रेडिकल का साइन नहीं होता, तो हम इस रेडिकल के साइन को ख़त्म करना सीख चुके हैं। तो कैसे ख़त्म करेंगे, हम यहाँ पे four minus square root seventeen इसको मल्टीप्लाई और डिवाइड करवा देंगे इसके कॉन्जुगेट से, तो ये हो जाएगा four plus square root seventeen divide by four plus square root seventeen, ठीक है। फर्दर आगे चलें तो वन के साथ ऊपर four plus square root seventeen multiply होगा तो ये हो जाएगा four plus square root seventeen वैसे का वैसा, और नीचे a plus b a minus b वाला फार्मूला लग जाएगा, तो फोर होल का square minus square root seventeen whole का स्केयर बन जाएगा। फर्दर आगे चलें तो four plus square root seventeen और डिवाइड बाय फोर फोर का कितना होता है सिक्सटीन, और सेवनटीन का स्केयर स्केयर रूट से कैंसिल हो जाएगा तो माइनस सेवनटीन आ गया। और इसके बाद फर्दर आगे चलें तो ये हो जाएगा four plus square root seventeen divide by minus one. अब इस माइनस, सॉरी नज़र नहीं आ रहा, अब इस माइनस वन को कैसे हम हैंडल करेंगे, नीचे वाला वन लिखते नहीं है तो यानी कि अब ये देखिए, जैसे अगर कहीं पे लिखा हुआ है, मैं इसको नंबर्स की फॉर्म में करता हूँ, two divide by minus one लिखा हुआ है, ठीक है। तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ, one divide by minus one multiply by two, ठीक है। मुख्तलिफ तरीके होते हैं, हर तरह से आप इसको समझ सकते हो। आप ऐसे भी समझ सकते हो कि ये माइनस वन जो है मैंने यहाँ पे बाहर निकाल लिया और अब जो यानी कि one divide by minus one है, इसका वन वन दा वन ही होता है, ठीक है। तो इसलिए सिंपल मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ माइनस वन, ठीक है, और ये मल्टीप्लाई बाय टू। तो डायरेक्टली आप यहाँ पे भी लिख सकते हैं। तो ये चीज़ें डिस्कस करने का मतलब ये है कि आप इन चीज़ों को समझ सको। अब जो हमारे पास सिचुएशन है, इस सिचुएशन को कैसे समझेंगे? अब आप देखिए, यहाँ पे है four plus square root seventeen divide by minus one, ठीक है। तो इसको मैं आप यानी कि minus one divide by one, sorry मैं इसको ना थोड़ा सा वीक बच्चों के लिए थोड़ा इसको one divide by minus one और यहाँ पे लिख सकता हूँ four plus square root seventeen, ऐसे लिख सकता हूँ ना। अब वन वन द वन होता है तो ये हो गया माइनस वन, ठीक है, और यहाँ पे आ जाएगा four plus square root seventeen, ठीक है। अब आ, ये आ गया। अब ये आने के बाद अब इसको ब्रैकेट्स ओपन कर दो, वन अंदर इसके साथ भी मल्टीप्लाई हो रहा है तो फोर वन ज़ा फोर, बाहर माइनस होता है, ब्रैकेट ओपन करते हैं तो अंदर वाली वैल्यूज़ बदल जाती हैं, ठीक है। तो माइनस वन जो है यानी कि फोर वन ज़ा फोर और ये प्लस का फोर था तो माइनस का फोर हो गया, और ये हो जाएगा वन के साथ स्क्वायर रूट सेवनटीन मल्टीप्लाई होगा तो यही आंसर आ जाएगा, और प्लस की वैल्यू थी तो ये चेंज हो जाएगी क्योंकि बाहर माइनस है तो यहाँ पे माइनस आ जाएगा, तो minus four minus square root seventeen इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो मैंने आपको थोड़ी कोशिश की है वीक बच्चों के लिए कि आप इस स्टेप्स को समझ सको। तो यहाँ पे मैं क्या लिखूँगा, four plus square root seventeen, ठीक है, और यहाँ पे कर ले माइनस वन, ठीक है। कैसे आया मैं पीछे बता चुका हूँ आपको। अब आ, बाहर माइनस है तो अंदर वाली वैल्यूज चेंज हो जाएंगे, तो ये हो जाएगा माइनस फोर और माइनस स्क्वायर रूट सेवनटीन, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। वन डिवाइड बाय एक्स की वैल्यू मालूम कर रहे थे तो ये वन डिवाइड बाय एक्स की वैल्यू होगी। तो बस थोड़ा सा टेक्निकल था, लेकिन उम्मीद करता हूँ आप इसे भी समझ गए होंगे, ठीक है। तो थर्ड पार्ट लिखते हैं। तो पार्ट नंबर थ्री आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है, ये भी बिल्कुल वैसा ही है, बस इसमें थोड़ा सा फ़र्क है कि इसमें ऐड करना पड़ेगा आखिर में। कैसे होगा मैं बताता हूँ। आ, तो सबसे पहले तो वैसे ही होगा, सबसे पहले लिखेंगे सोल्यूशन। सोल्यूशन लिखने के बाद हमें आ, क्या चीज़ दी गई है, एक्स की वैल्यू दी गई है जो कि कितनी है, स्क्वायर रूट थ्री और प्लस टू। अब हमें क्या मालूम करना है, x plus one divide by x, ठीक है। तो आ, अगर हम वन डिवाइड बाय एक्स की वैल्यू मालूम कर लें तो एक्स की वैल्यू तो क्वेश्चन में दी गई है, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू क्वेश्चन में है, वन डिवाइड बाय एक्स की अभी हम मालूम कर लेंगे, फिर इन दोनों जो वैल्यूज़ होगी जो इन दोनों को हम ऐड कर लेंगे तो हमारे पास वन डिवाइड बाय X plus one divide by x की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो एक रफली मैंने आइडिया दे दिया कि मैं क्या करने वाला हूँ, बाकी क्वेश्चन सॉल्व होगा तो साथ साथ आप समझ सकते हो। तो एक्स की वैल्यू ये है, अब हमें वन डिवाइड बाय एक्स की वैल्यू मालूम करनी होगी जो कि अभी तक आप मालूम करते आ रहे हो। तो वन डिवाइड बाय एक्स किसके इक्वल होगा, वो होगा one divide by square root three plus two के। उसके बाद फर्दर आगे चलें तो आ, यहाँ पे आ जाएगा one divide by square root three plus two. अब हमें नीचे से ख़त्म करना होगा रेडिकल के साइन, तो मल्टीप्लाई कर देंगे इसके कॉन्जुगेट के साथ, तो थ्री माइनस टू हो जाएगा और नीचे भी square root three minus two हो जाएगा, ठीक है। फर्दर आगे चलें तो वन के साथ मल्टीप्लाई होने के बाद square root three minus two बन जाएगा, ठीक है। आ, और नीचे जो है एक बार हो जाएगा स्क्वायर रूट थ्री होल का स्क्वायर और एक बार हो जाएगा माइनस टू होल का स्क्वायर। फर्दर हम आगे चलें तो अब ये हो जाएगा three square root minus two वैसे का वैसा, और नीचे हमारे पास आ जाएगा क्या, स्क्वायर रूट स्क्वायर से कैंसिल तो पीछे बच जाएगा थ्री और माइनस टू टू दा कितना होता है फोर, तो यहाँ पे आ गया फोर। तो ये भी बिल्कुल वैसे ही निकला कि square root three minus two divide by minus का नंबर बड़ा है तो चार में से तीन गया एक, जो बड़ा नंबर होता है उसका साइन लिखते हैं तो माइनस का साइन इधर आ जाएगा। अब नीचे वाला माइनस का साइन जो है आ, अभी आपको जैसे मैंने बताया था आ, कि कुछ बच्चे शायद इस क्वेश्चन को देखें डायरेक्टली, तो मैं दोबारा बता देता हूँ। देखिए ये चीज़ है, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं one divide by minus one कि ये बाहर निकाल लिया और इधर बच गया square root three minus two. अब वन वन द वन होता है, ठीक है, तो आ, अब हम वन वन द वन तो वन, साथ में माइनस था तो माइनस, और ये हो गया square root three minus two. नहीं समझ में आया तो पिछला क्वेश्चन आप देखेंगे तो उसमें ये चीज़ अच्छे से मैंने बताई है, लेकिन हम इसमें भी मैंने बता दिया कि माइनस वन को इस तरह से अलग से बाहर निकाल लो और फिर वन वन द वन होता है और माइनस साथ था तो माइनस हो गया। अब ये माइनस जो है अंदर वाली वैल्यूज़ को बदल देगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ क्या कि वाइट कलर चाहिए हमें, minus one into square root three minus two और दैट्स ऑल, ठीक है। तो अब माइनस वन बाहर है तो अब यानी इस माइनस को ख़त्म करने के लिए ब्रैकेट्स ओपन कर देंगे। ब्रैकेट ओपन करेगा तो ये माइनस अंदर वाले साइन बदल देगा, ठीक है। अगेन बोल रहा हूँ पिछले क्वेश्चन में ये चीज़ मैंने बताई है। तो प्लस स्क्वायर रूट थ्री जो है वो प्लस का था तो ये क्या हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा, और माइनस टू था तो ये प्लस टू हो जाएगा, ठीक है। तो इस चीज़ को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ two minus square root three, ठीक है। तो फिर इस क्या इससे क्या फ़ायदा होगा कि ये माइनस वाला नंबर पीछे चला गया। ऐसे भी लिख सकते थे आप, ऐसे भी लिख लो, कोई फ़र्क नहीं है। तो अब हमारे पास किसकी वैल्यू आई, वन डिवाइड बाय एक्स की वैल्यू आई, ठीक है। अब आप ध्यान दीजिए, देखिए हमारे पास वन डिवाइड बाय एक्स की वैल्यू भी मौजूद है, ठीक है, और हमारे पास क्वेश्चन में जो दी गई है x की वैल्यू भी मौजूद है। हमने मालूम क्या करना है, x plus one divide by x. तो अगर मैं x की वैल्यू को और वन डिवाइड बाय एक्स की वैल्यू को आपस में ऐड कर लूँगा तो यही तो आ जाएगा मेरे पास आंसर जो कि क्वेश्चन में पूछा गया था। तो इसीलिए मैं अब क्या करूँगा, इनको ऐड कर लूँगा, ठीक है। तो ऐड करने के लिए मैं ऐसा करता हूँ कि इनको नाम दे देता हूँ, जैसे आ, इसको दे देता हूँ फर्स्ट का नाम, ठीक है, और इसको दे देता हूँ टू का नाम, ठीक है, और यहाँ पे लिख देता हूँ एडिंग इक्वेशन टू एंड वन। तो ये मैंने लिख लिया एडिंग इक्वेशन वन एंड टू। आप डायरेक्टली भी कर सकते हो, ठीक है, वो अलग अलग तरीका होता है टीचर का, लेकिन मेन Concept आपने समझ लिया कि दोनों को ऐड हमने करना है। तो दोनों को ऐड करें तो एक हमारे पास x है वैल्यू और एक हमारे पास क्या है, सॉरी ऐसे समझ में आएगा, एक वैल्यू है वन डिवाइड बाय एक्स, इन दोनों को ऐड कर रहे हैं तो दरमियान में प्लस, यही हमें मालूम करना था। तो x की वैल्यू क्या है ऊपर से देख लें आप, ये रही x की value square root three plus two जो कि क्वेश्चन में था, तो यहाँ पे स्क्वायर रूट टू और स्क्वायर रूट टू और sorry square root three plus two है, मैं भी ये कहूँ कि कुछ मसला है, square root three plus two है तो स्क्वायर रूट थ्री प्लस टू, ठीक है, ये हमारे पास x की वैल्यू आ गई, ये प्लस, ठीक है, और यहाँ पे वन डिवाइड बाय एक्स की वैल्यू ये है, ठीक है। आप इसको भी डायरेक्ट लिख लोगे तो भी फ़र्क नहीं पड़ेगा, आ, एक ही बात है, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिख लो टू माइनस स्क्वायर रूट थ्री, ठीक है, ये वाली जो है मैंने वैल्यू अब यहाँ पे लिख ली। अब आप देख सकते हो, मैं थोड़ा अलग अलग करके दिखा देता हूँ, ये हिस्सा x का है, ये वन डिवाइड बाय एक्स का है और ये दरमियान में प्लस हो रहा है, ठीक है। तो प्लस में वैल्यूज़ बदलती नहीं है जब ब्रैकेट ओपन होता है, छोटी क्लासेस में आप सीख चुके हो। तो यहाँ पे ये ऐसे का ऐसा ही आ जाएगा, क्या square root three plus two plus two minus square root three, ठीक है। तो अब जो चीज़ कैंसिल होती है, ये देखिए सेम वैल्यूज़ हैं लेकिन मुख्तलिफ साइंस के साथ है, तो प्लस माइनस एक दूसरे से कैंसिल, टू और टू कितना हो जाएगा फोर, तो x plus one divide by x जो है वो किसके इक्वल आया, वो हमारे पास फोर के इक्वल आ गया, ठीक है। तो यही हमें मालूम करना था। तो आ, उम्मीद करता हूँ आ, ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। तरीका कोई भी हो सकता है लेकिन क्वेश्चन ऐसे ही सॉल्व होगा, ठीक है। तो चलिए अगले की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है, जिसमें क्या बोला जा रहा है, सिंप्लीफाई करना है आपने इन तीनों क्वेश्चन को। अब आ, सिंप्लीफाई करने से मुराद यहाँ पे क्या होगा, पहले क्वेश्चन में बताया था, दोबारा से बता रहा हूँ कि एक ऐसा क्वेश्चन जिसमें डिनोमिनेटर के अंदर रेडिकल का साइन इस्तेमाल हो रहा हो, जैसे कि आप देख सकते हैं आ, तीनों क्वेश्चन में रेडिकल का साइन डिनोमिनेटर के अंदर मौजूद है। तो जब भी किसी क्वेश्चन के अंदर डिनोमिनेटर में रेडिकल का साइन मौजूद हो तो आप क्या करते हैं, उसको Rationalize करते हैं। Rationalize करने से मुराद क्या कि डिनोमिनेटर से रेडिकल का साइन ख़त्म करते हैं, और ख़त्म करने को ही बोला जाता है आम ज़ुबान में सिंप्लीफाई करना।
मतलब आसान लफ्ज़ में बताऊं तो इस क्वेश्चन को सबसे पहले आप Rationalize करेंगे। Rationalize करने से मुराद इसको आप एक ऐसी जगह पहुंचाएंगे जहां पर डिनोमिनेटर में रेडिकल का साइन इस्तेमाल नहीं हो रहा होगा, जैसे कि पिछले क्वेश्चंस में हमने क्वेश्चंस को सॉल्व किया, ठीक है। जब आप इस जगह पे पहुंचा देंगे तो यही आपका आंसर होगा। और आ, इस क्वेश्चन को Rationalize करना या यहाँ तक पहुंचाने को आम ज़ुबान में बोला जाता है सिंप्लीफाई करना, ठीक है। आ, मैं पार्ट नंबर वन ऐसा करता ऐसा करता हूँ, नीचे लिखता हूँ और फिर उसको सॉल्व करते हुए भी आपको और अच्छे से बता दूंगा कि क्या कहना चाह रहा था मैं, ठीक है। तो ये पार्ट नंबर वन आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है, तो इसे सिंप्लीफाई करना है। तो सिंप्लीफाई करने से मुराद हम क्या करेंगे, आ, देखिए जैसे कि इस तरह का क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर वन में आप सॉल्व कर चुके हो। हम क्या करेंगे, ये अलग अलग इनको Rationalize कर लेंगे। कैसे? आ, जैसे इसको हम क्या करेंगे, इसके डिनोमिनेटर का कॉन्जुगेट लेके मल्टीप्लाई और डिवाइड करवा लेंगे। मैं आपको लिख के दिखाता हूँ, फिर आपको समझ में आ जाएगा। पहले क्वेश्चन की तरह ही है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, क्वेश्चन को ही लिख लेते हैं। One plus square root two divide by square root five plus square root three, फिर यहाँ पर प्लस आ गया one minus square root two और divide by square root five minus square root three, ठीक है। अब इधर इक्वल का हम साइन डाल देंगे। अब आप देखिए मैं क्या करूँगा, सिर्फ इस हिस्से को अगर मैं Rationalize करूँ तो मैं कैसे करता था, मैं लिखूँगा तो आपको समझ में आना चाहिए। मैं ऐसे करता था, one plus square root two divide by square root five plus square root three, ठीक है। मैं ये करता था कि नीचे वाला जो डिनोमिनेटर था इसके कॉन्जुगेट को इसके साथ मल्टीप्लाई भी करवा देता था और डिवाइड भी करवा देता था। तो वही चीज़ यहाँ पर मैं अब करूँगा, ठीक है। तो आपको समझना है। तो मल्टीप्लाई डाला तो यहाँ पे आ गया अब स्क्वायर रूट फाइव, यहाँ पे प्लस था तो कॉन्जुगेट इसका क्या हो जाएगा माइनस, तो यहाँ पे minus square root three divide by, फिर मल्टीप्लाई के साथ साथ डिवाइड भी करवा देंगे तो ये स्क्वायर रूट थ्री आ गया, ठीक है। तो मैंने क्या किया, ये यहाँ पे वैसे का वैसा लिखा, फिर इसको Rationalize करने के लिए इसका कॉन्जुगेट ले लिया, ठीक है। तो बेसिकली मैंने इस क्वेश्चन में इस हिस्से को जैसे किया है वैसे ही मैं इधर कर दूंगा और फिर दोनों के आंसर को ऐड कर लूँगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आप समझ में आ गया होगा। ये दरमियान में प्लस था तो प्लस आ गया। इस हिस्से को भी ऐसे ही करेंगे, one minus square root two है तो यहाँ पे ये लिख लिया और यहाँ पे स्क्वायर रूट फाइव है माइनस स्क्वायर रूट थ्री है, तो अब यहाँ पे भी मल्टीप्लाई कर देंगे, square root five conjugate plus आ जाएगा फिर, और ये square root three divide by square root five plus square root three. अब हम इसके बाद क्या करेंगे, इसके बाद वही चीज़ जो कि पिछले क्वेश्चंस में कर रहे थे, बस यहाँ पे थोड़ा बड़ा क्वेश्चन हो गया। पहले इससे पहले क्वेश्चन में आपने इतने क्वेश्चन को ही एक क्वेश्चन बनाया था, इधर आपने इकट्ठे दो क्वेश्चन कर रहे हो एक क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। बहरहाल आगे अगर चलें तो अब ये इससे मल्टीप्लाई हो रहा है और ये इससे मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है। तो ऊपर वालों को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, one plus square root two इसको इससे मल्टीप्लाई कर दें तो square root five minus square root three, ठीक है। और नीचे वाले जो है अगर आप इधर ध्यान से देखो तो फार्मूला लगता है आ, ये और ये दोनों सेम है और इनके दरमियान में क्या फ़र्क है, सिर्फ प्लस माइनस का फ़र्क है, ठीक है। और जब भी ये फ़र्क होता है तो हम a a square plus B square का फार्मूला लगा लेते हैं। तो यहाँ पर स्क्वायर रूट फाइव का स्क्वायर आ जाएगा और minus square root three whole का स्क्वायर, ठीक है। कौन सा फार्मूला, ए प्लस बी और A minus B is equal to A square minus B square, ये वाला फार्मूला इधर अप्लाई कर दिया मैंने, ठीक है। तो अगर सारे क्वेश्चंस किए हैं तो फिर इतना मुश्किल होना नहीं चाहिए, इसकी प्रैक्टिस हो चुकी होगी आपको। दरमियान में प्लस था तो प्लस आ गया। इस हिस्से को भी ऐसे ही हल करेंगे। ऊपर वाले दोनों वैल्यूज़ आपस में मल्टीप्लाई हो रही है तो यहाँ पे आ जाएगा one minus square root two, brackets brackets multiply को शो कर रहे हैं तो that's why के ब्रैकेट्स डाल दी, प्लस स्क्वायर रूट थ्री। और नीचे अगर चलेंगे तो ये भी वही A square minus B square वाला फार्मूला लग जाएगा। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, आ, पहले फाइव है तो फाइव होल का स्क्वायर माइनस और यहाँ पे आ जाएगा स्क्वायर रूट थ्री होल का स्क्वायर, ठीक है। इसके बाद फर्दर आगे चलें तो आ, इस हिस्से को अगर हम देखें तो यहाँ पे अब मल्टीप्लाई करना होगा तो हम ऐसा करते हैं इधर मल्टीप्लाई कर लेते हैं रफ अमल में और उसके बाद डायरेक्ट यहाँ लिख देंगे, वरना क्वेश्चन लंबा हो जाता है। तो आप यानी कि हमारे पास क्या है, ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं ना, तो बजाय हम क्वेश्चन में ही मल्टीप्लाई करवाएं, अलग से रफ पेज पे आप मल्टीप्लाई करवा के लिख लीजिए तो उससे गलती के चांस कम होंगे। तो क्योंकि जब अलग से करते हैं तो अब जैसे इस हिस्से में मैं मल्टीप्लाई ही करवा रहा हूँ तो मैं आसान है, अगर मैं इधर ही मल्टीप्लाई करवा लूँगा तो तब भी सही है, लेकिन क्या होता है फिर ज़्यादा कुछ लिखा होता है तो गलती के चांसेस जो हैं वो बढ़ जाते हैं, तो इसलिए अलग से ही मल्टीप्लाई करवा लेना मेरा बेहतर है मेरे हिसाब से। बाकी आप देख लीजिएगा जैसे आपको ठीक लगे। तो five minus square root three, ठीक है, तो ये हमारे पास है। तो मल्टीप्लाई कैसे करवाते हैं, मल्टीप्लाई आपको पता है कि जब भी इस हिस्से को पहले पूरे इसके साथ मल्टीप्लाई करवा देंगे और फिर दोबारा इस हिस्से को फिर दोबारा इसके साथ, तो मल्टीप्लाई करवाना I hope आता होगा, लेकिन फिर भी मैंने बता दिया। तो वन को एक बार करवा देंगे स्क्वायर रूट फाइव और माइनस स्क्वायर रूट थ्री के साथ, उसके बाद यहाँ पे प्लस है तो यहाँ पर डाल दो प्लस, उसके बाद इसको इस पूरे के साथ मल्टीप्लाई करवा देंगे तो क्या है स्क्वायर रूट टू और अंदर क्या है five minus square root three, ठीक है। I hope multiply करना आता होगा कि इस पूरे को अब आप देख सकते हैं ये दोनों पूरे जो हैं वो एक बार इसके साथ एक बार इसके साथ मल्टीप्लाई करवाया, रोक के देख लीजिए अगर समझ में नहीं आ रहा। इसके बाद अब इनको मल्टीप्लाई कराएंगे तो वन अंदर मल्टीप्लाई होगा तो यही जवाब आ जाएगा जो भी वन से मल्टीप्लाई होता है। तो इधर तो आ जाएगा square root five minus square root three, ठीक है। और इधर जो है ब्रैकेट्स नहीं डालते अब क्योंकि मल्टीप्लाई तो हो नहीं रहा। और इधर जो है अब मल्टीप्लाई इधर करवाएंगे इसको इसके साथ और फिर इसको इसके साथ, तो ये हो जाएगा हमारे पास स्क्वायर रूट टू और स्क्वायर रूट फाइव, यानी एक बार इसको इसके साथ कर दिया। अब आ, दरमियान में क्या है माइनस, तो बाहर प्लस है तो अंदर वाली वैल्यू बदलती नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे माइनस है तो माइनस ही रहेगा, और एक बार ये स्क्वायर रूट टू और स्क्वायर रूट थ्री, ठीक है। I hope समझ में आया होगा, मल्टीप्लाई करना आसान होता है। आ, एक को एक के साथ इसके साथ किया तो वैसे का वैसा, इसको एक बार इसके साथ किया, इसको एक बार इन दोनों के साथ किया, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई। ये होने के बाद अब आप आगे क्या करेंगे, इसको फर्दर देखें तो square root five minus square root three और प्लस, ठीक है, बल्कि हम ऐसे करते हैं डायरेक्ट, इतना भी डायरेक्ट नहीं करते, आपके टीचर कहेंगे कि सारे स्टेप्स कहाँ चले गए। हम इसको लिख लेते हैं डायरेक्ट यहाँ पर, ये वाला स्टेप, ठीक है। तो ऊपर वाले मिटा देते हैं सारे। तो I hope समझ रहे होंगे कि इन दोनों को मल्टीप्लाई हमने करवाया तो यहाँ तक तो हम पहुँच गए। तो इसको देख के आप रफ़ अमल में से लिख दीजिएगा। तो इसको देख के लिखूँ तो ये क्या है, ये है स्क्वायर रूट फाइव, ठीक है, और माइनस स्क्वायर रूट थ्री और उसके बाद plus square root two square root five, ठीक है, और फिर माइनस स्क्वायर रूट टू और फिर स्क्वायर रूट थ्री, ठीक है। तो ये सारा आपस में मल्टीप्लाई मैंने करवा दिया, इसको मिटा देते हैं, ठीक है। तो आ, इसको थोड़ा सा पीछे कर लेते हैं, थोड़ा आगे जगह ताकि बच जाए हमारे पास। अब नीचे जो है आ, लाइन आ जाएगी, लाइन खींचने के बाद फाइव का स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल हो जाएगा तो पीछे क्या बच जाएगा हमारे पास फाइव, और यहाँ पे स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल हो जाएगा तो बच जाएगा थ्री। तो ये हो गया। ये होने के बाद अब दरमियान में प्लस था तो ये वाला प्लस आ गया। अब इस हिस्से को भी मल्टीप्लाई करवाना है, ठीक है। तो आप दोबारा से ये कर सकते हो कि one minus square root two, ठीक है, और यहाँ पे लिख सकते हो square root five plus square root three, और फिर आप ऐसे करवा सकते हो one into square root five plus square root three, ठीक है, फिर minus square root two into square root five plus square root three, ठीक है। अब स्क्वायर रूट फाइव वन के साथ मल्टीप्लाई होगा तो फाइव आ जाएगा, वन स्क्वायर रूट थ्री के साथ मल्टीप्लाई होगा तो दोबारा यही आ जाएगा। अब बाहर माइनस है तो अंदर वाली वैल्यूज़ बदल जाएंगे, ठीक है, और माइनस टू जो है, माइनस स्क्वायर रूट टू जो है वो मल्टीप्लाई हो जाएगा एक बार फाइव के साथ, और ये आ, बाहर माइनस है ब्रैकेट ओपन होगी तो साइन चेंज हो गया, फिर ये स्क्वायर रूट टू जो है वो मल्टीप्लाई हो जाएगा थ्री के साथ, ठीक है। I hope ये चीज़ भी समझ में आ गई होगी कि एक बार इसको इसके साथ करवाया जो कि ये जवाब आ गया, इसको एक बार इसके साथ करवाया जो कि ये हो गया हमारे पास, ठीक है।
अब आ, यही वाली लाइन जो है ये वाली, इसको मैं उठा के इधर लिख लेता हूँ, ठीक है, क्योंकि इन दोनों को मल्टीप्लाई, सॉरी नज़र नहीं आ रहा, इन दोनों को दोबारा बताता हूँ, इन दोनों को आप मल्टीप्लाई करवाओगे तो ये ही आपके पास आ जाएगा, ठीक है, जो कि मैंने आपको बता भी दिया। तो लिख लेता हूँ यहाँ पर, तो इधर लिखूँ तो ये हो जाएगा स्क्वायर रूट फाइव और फिर है स्क्वायर रूट थ्री, ठीक है, फिर है minus two square root, sorry minus two नहीं है, माइनस स्क्वायर रूट टू और मल्टीप्लाई स्क्वायर रूट फाइव और यहाँ पे आ जाएगा फिर माइनस और फिर है स्क्वायर रूट टू और स्क्वायर रूट थ्री, ठीक है। तो ये सारा देख के मैंने ऊपर यहाँ पे लिख लिया, ठीक है। नीचे वाले हिस्से को मिटा देते हैं अब, तो ये गया यहाँ से मिट। मिटने के बाद अब हम क्या करेंगे, अब हम इधर फाइव स्क्वायर रूट स्क्वायर से कैंसिल हो जाएगा तो इधर बच जाएगा फाइव, इधर थ्री स्क्वायर रूट से कैंसिल होगा तो पीछे बच जाएगा थ्री, सेम। अब हम और फर्दर नीचे जाएंगे तो अब आप देखिए जो चीज़ कैंसिल होती है या क्या करेंगे हम, ये और ये तो सिंगल वैसे का वैसा ही रहेगा, तो यहाँ पे वाइट कलर से लिख लेते हैं square root five minus square root three, इन दोनों को इकट्ठा करें तो ये हो जाएगा plus two multiply by five, तो टू मल्टीप्लाई बाय फाइव जो होता है वो टेन होता है, तो मैं इसलिए डायरेक्ट टेन ही लिख लेता हूँ यहाँ पे। तो ये आ गया टेन। इसी तरह फिर ये माइनस है तो यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास माइनस, और यहाँ पे अंदर थ्री मल्टीप्लाई बाय टू लिखेंगे तो थ्री टू द सिक्स होता है, तो डायरेक्ट सिक्स ही लिख लेते हैं। और नीचे हमारे पास क्या है, नीचे हमारे पास पाँच में से तीन गए तो बच गया, इधर प्लस था तो प्लस डाल दिया, इधर एक लाइन खींच दी, ठीक है। इधर भी ये दोनों तो सिंगल सिंगल है, इसको वैसे का वैसे ही लिख लो, तो square root five plus square root three, अब माइनस, फिर अब इधर पाँच और दो है तो पाँच और दो मल्टीप्लाई करेंगे तो दस आ जाएगा, इधर भी तीन और दो है, दरमियान में माइनस है तो थ्री टू द सिक्स होता है, तो इधर सिक्स लेते हैं, नीचे टू आ जाएगा, ठीक है। अब क्वेश्चन यहाँ तक पहुँच गया। अब हम क्या करेंगे, इनका एलसीएम ले लेंगे। तो एलसीएम के बारे में आप लोग जानते हो, जब भी डिनोमिनेटर सेम होते हैं तो हम क्या करते हैं, ऊपर वाले नोमिनेटर वैसे के वैसे ही लिख लेते हैं। तो ये आ गया इसका एलसीएम टू, यानी जब भी यहाँ पे दो दोनों डिनोमिनेटर सेम होते हैं तो वही हमारा नीचे आ जाता है, और जब ये और ये सेम होता है तो ऊपर वाली रकम वैसे की वैसी लिख लेते हैं या वैल्यू वैसी की वैसी लिख लेते हैं। तो यहाँ पे आ जाएगा square root five minus square root three plus square root ten minus square root six. अब दरमियान में प्लस है ये वाला, तो यहाँ पे ये प्लस आ गया, ठीक है। साइन तो बदलेंगे नहीं, इसलिए ब्रैकेट डालने की ज़रूरत ही नहीं है। अब ये और ये भी आपस में सेम है तो ऊपर वाली वैल्यू वैसी की वैसी आ जाएगी। तो यहाँ पे भी फाइव आ गया, यहाँ पे थ्री आ गया, इधर माइनस टेन है तो ये माइनस टेन हो गया, इधर माइनस सिक्स था तो माइनस सिक्स हो गया। अब आप देखिए जो भी चीज़ कैंसिल होती है उसे काट दीजिए तो फिर अब आपका सवाल छोटा हो जाएगा। जैसे माइनस स्क्वायर रूट टेन और प्लस स्क्वायर रूट टेन ये दोनों आपस में कट गए, और माइनस स्क्वायर रूट थ्री और प्लस स्क्वायर रूट थ्री ये दोनों आपस में कट गए, बाकी जो है दोनों नहीं कटते, ठीक है। तो अब कौन से बच गए हमारे पास, अब हमारे पास बच गए फाइव, ठीक है, plus square root five plus, sorry अब माइनस के हैं तो यहाँ पे आ जाएगा minus square root six minus square root six और डिवाइड बाय आ जाएगा हमारे पास टू, ठीक है। डायरेक्ट भी कर सकता था लेकिन एक स्टेप बढ़ा दिया मैंने ताकि आप लोग समझ अच्छे से सको। तो अब ये कितना हो जाएगा, two square root five minus two square root six, ठीक है। अब ये कैसे हुआ, आ, देखिए आ, अगर कहीं पे लिखा हुआ है ए प्लस ए, ठीक है, माइनस बी माइनस बी, तो आप क्या कर लिखते हो, two A minus two B ऐसे लिखते हो ना, क्योंकि इनके साथ कुछ नहीं है तो इनके साथ वन मौजूद है। तो ठीक इसी तरह स्क्वायर रूट फाइव के साथ यहाँ पे कुछ नहीं है तो वन मौजूद होता ही होता है, ठीक है। तो वन वन इन दोनों को आपस में ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, वन और वन टू हो जाएगा, तो इसलिए यहाँ पे मैंने टू लिखा है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये भी समझ में आ गया होगा। इसको कैंसिल कर देते हैं। तो अब हम यहाँ पे आ, नीचे हमारे पास क्या था, नीचे हमारे पास टू था तो ये आ गया टू। फर्दर भी अभी ये जा सकता है, कैसे, आ, इसमें भी टू है इसमें भी टू है तो टू कॉमन ले लो। तो जैसे ही टू कॉमन लूँगा तो अंदर बच जाएगा square root five minus square root six divide by two. अब ये टू और टू एक जैसा हो गया, टू टू से कैंसिल हो गया तो पीछे बच गया square root six, sorry six कह रहा, five minus square root six, ठीक है। तो ये हमारे पास आंसर हो जाएगा। ये आंसर क्यों होगा, क्योंकि अब देखिए नीचे जो है आ, कोई भी रेडिकल का साइन, सॉरी रेडिकल का साइन मौजूद नहीं है, तो it's mean के सिंप्लीफाई हो गया। तो यही चीज़, बस थोड़ा सा लंबा क्वेश्चन था आ, लेकिन आ, आसान सा है, इसमें कोई नई बात नहीं है। आ, बस दो क्वेश्चन को एक साथ यूँ समझ लो जोड़ लिया गया है। आप इसको एलसीएम से भी कर सकते हो, लेकिन मेरे लिहाज से एलसीएम से नहीं करना चाहिए, because काफ़ी टीचर यहाँ पे ही एलसीएम ले लेते हैं, क्योंकि एग्जाम्पल में भी इस तरह ही हुआ हुआ है। और अभी यानी शुरू में मैंने बताया था Rationalize करने के दो तरीके होते हैं। जब भी दो टर्म होते हैं तो हम डिनोमिनेटर को आ, यानी डिनोमिनेटर के कॉन्जुगेट को मल्टीप्लाई और डिवाइड करके Rationalize करते हैं। That's why कि मैंने ये ये मेथड ही यहाँ पर इस्तेमाल किया है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। तो चलिए अगले की तरफ चलते हैं। तो पार्ट नंबर टू आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसे सॉल्व करें तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले इधर लिखा जाएगा सोल्यूशन। सोल्यूशन लिखने के बाद क्वेश्चन को एक बार दोबारा से उतारें तो one divide by two plus square root three, इधर आ जाएगा plus two divide by स्क्वायर रूट फाइव और माइनस स्क्वायर रूट थ्री और फिर आ जाएगा plus one divide by two plus square root five, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसमें भी वही काम करेंगे, बस इसमें थ्री टाइम्स करेंगे। क्या कि नीचे वाले कॉन्जुगेट को, नीचे वाले के कंजुगेट को हम मल्टीप्लाई और डिवाइड करवाएंगे, ठीक है। जैसे आ, यहाँ पे पहला टर्म हमारे पास है one divide by two plus square root three, तो इसका कंजुगेट क्या हो जाएगा, two minus square root three divide by two minus square root three, ठीक है। इसके बाद दरमियान में प्लस था तो प्लस आ गया। उसके बाद सेकेंड टर्म है हमारे पास two divide by square root five minus square root three, ठीक है। और इसका कंजुगेट लेंगे तो क्या हो जाएगा, square root five plus square root three divide by square root five plus square root three. इसके बाद फिर प्लस है तो यहाँ पे प्लस डाल दो, और फिर लास्ट टर्म क्या है हमारे पास, one divide by two plus square root five, तो multiply two minus square root five हो जाएगा, इसका conjugate two minus square root five हो जाएगा, ठीक है। तो तीनों के हमने कॉन्जुगेट ले लिए और उसको मल्टीप्लाई और डिवाइड करवा दिया। अब हम क्या करेंगे, ऊपर वाला ऊपर के साथ मल्टीप्लाई तीनों के अंदर, ठीक है, और नीचे वाले जो है वो फार्मूला बना रहे हैं ए स्क्वायर बी स्क्वायर का, क्योंकि ये और ये सेम है, बस दरमियान में आ, प्लस माइनस का फ़र्क है, ठीक है। इसी तरह ये दो भी आपस में सेम है, ये दो भी आपस में सेम है, तो जैसे पिछले क्वेश्चंस थे बिल्कुल वैसे ही हैं। तो उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे। तो वन के साथ ये मल्टीप्लाई होगा तो क्या आ जाएगा, आ, लिख लेते हैं चलो यहाँ पे one into two minus square root three divide by नीचे क्या आ जाएगा, नीचे एक बार आ जाएगा टू होल का स्क्वायर, दरमियान में माइनस फार्मूले का, और ये स्क्वायर रूट थ्री था सेकंड टर्म तो इसका स्क्वायर। इसके बाद इधर भी प्लस डाल देते हैं, ऊपर वालों को मल्टीप्लाई करवाएं तो two into square root five plus square root three और डिवाइड बाय, तो नीचे पहला टर्म है स्क्वायर रूट फाइव तो इसका होल का स्क्वायर हो गया, दूसरी है स्क्वायर रूट थ्री तो दरमियान में माइनस आ जाएगा और इसका स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद फिर प्लस, उसके बाद one into two minus square root five और डिवाइड बाय, ठीक है, इधर पहले टू होल का स्क्वायर आ जाएगा, दरमियान में माइनस फार्मूले का और स्क्वायर रूट फाइव होल का स्क्वायर, तो तीनों लिख लिए। इसके बाद फर्दर आगे चलें तो अब क्या हो जाएगा, वन के साथ मल्टीप्लाई होगा ये तो दोबारा से वही आ जाएगा, तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा two minus square root three. और फर्दर आगे चलें तो नीचे इसके क्या आ जाएगा, two to the four, square square root से कैंसिल हो गया तो थ्री बच जाएगा। इधर हम चलें तो प्लस टू अंदर मल्टीप्लाई हो, हो सकता है, लेकिन अभी नहीं करते, शायद कैंसिल हो जाए नीचे वाले डिनोमिनेटर के साथ, तो इसको वैसे ही लिखा रहने देते हैं। दरमियान में प्लस था और यहाँ स्क्वायर रूट थ्री था, और नीचे स्क्वायर रूट फाइव स्क्वायर के साथ कैंसिल होगा तो फाइव बच जाएगा और थ्री थ्री स्क्वायर रूट से कैंसिल होगा तो आ, यहाँ पे थ्री बच जाएगा, ठीक है। उसके बाद फिर प्लस, उसके बाद फिर वन से मल्टीप्लाई होगा तो two minus square root five आ जाएगा और नीचे जो है टू टू द फोर और स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल हो जाएगा तो फाइव बच जाएगा, ठीक है। अब यहाँ तक हो गया। अब हम आगे अगर चलें तो, तो टू माइनस स्क्वायर रूट थ्री इसका तो कुछ कर ही नहीं सकते, वैसे का वैसा ले लिखा रहने देते हैं। और नीचे फोर में से थ्री गया तो कितना बच गया, वन। इधर चलें तो हम इधर क्या हो जाएगा, two square root five plus square root three divide by, तो अब यहाँ पे अगर हम देखें तो फाइव में से थ्री गया तो यहाँ पे बच जाता है टू, ठीक है। फर्दर आगे चलें तो प्लस और यहाँ पे आ जाएगा two minus square root five divide by minus five में से प्लस फोर गया तो माइनस का नंबर बढ़ा है तो इसलिए माइनस वन आ जाएगा हमारे पास। अब हम क्या करेंगे, देखिए ये टू तो इस टू से ऊपर नीचे है तो कैंसिल हो जाएगा और इसके अलावा और क्या हो सकता है, यस ये माइनस जो है इसको माइनस कर देगा। कैसे, देखिए मैं इसको यहाँ पे सॉल्व भी कर देता हूँ ताकि आप लोग समझ सको। देखिए इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ plus one divide by minus one, जैसे पीछे बताया था, यानी इस माइनस वन को बाहर निकाल लेंगे। जैसे ही बाहर निकालेंगे तो ऐसे बन गया और अंदर क्या था टू माइनस स्क्वायर रूट फाइव, ठीक है। तो फर्दर आगे चलें तो अब क्या हो जाएगा, वन वन दा वन होता है, ठीक है, तो इन दोनों का आंसर वन हो जाएगा। तो यहाँ पे माइनस नीचे था तो माइनस सात रहेगा, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस वन, ठीक है। और माइनस वन आने के बाद इधर क्या आ जाएगा टू माइनस स्क्वायर रूट फाइव वैसे का वैसा, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि आप ये किस में कन्वर्ट हो गया, माइनस वन में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। तो अगर यहाँ पे माइनस वन हो और ऐसे हो तो ये प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो या फिर इसको ऐसे भी समझ सकते हो, आसान तरीका के इसको मिटा देते हैं। आप ऐसे भी कर सकते हो कि ये माइनस वन जो है इस प्लस के साथ जब मल्टीप्लाई होगा तो प्लस माइनस क्या होता है, माइनस होता है, ठीक है। तो इसलिए ऊपर का सिर्फ साइन बदल जाएगा, यानी अभी लिखूंगा तो समझ में आएगा आपको, ठीक है। अभी इधर से चलते हैं तो देखिए इधर क्या आ जाएगा, टू माइनस स्क्वायर रूट थ्री, नीचे कुछ भी नहीं लिखेंगे, ठीक है, जहाँ कुछ नहीं होता वहाँ नीचे वन होता है, इसलिए ये ऐसे का ऐसा रहेगा। प्लस इधर भी टू टू से कैंसिल हो गया तो नीचे वन बच गया, तो वन नीचे लिखते नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, square root five plus square root three. Bracket भी डाल सकते हैं लेकिन ब्रैकेट डालने का इसलिए फ़ायदा नहीं क्योंकि बाहर प्लस है तो ब्रैकेट ओपन होगी तब भी आ, अगर बाहर प्लस हो तो अंदर वाली अलामतें या साइंस बदलते नहीं हैं, तो इसलिए ब्रैकेट आप ना भी लगाओगे तो काम चल जाएगा, ठीक है। लेकिन इधर आपको ब्रैकेट लगाना पड़ेगा क्योंकि ये हो जाएगा माइनस प्लस माइनस माइनस, ठीक है, और साथ में कितना आ जाएगा, यहाँ पे आप वन भी डाल सकते हो आ, या ऐसे भी कर सकते हो, तो यहाँ पे आ जाएगा two minus square root five, ठीक है। डायरेक्ट भी कर सकता था, सीधा प्लस यानी कि इस ब्रैकेट्स को ओपन कर लेता, लेकिन मैंने आपको एक स्टेप डाल दिया कि इधर आप देख सको कि इस नीचे वाले माइनस वन ने इस प्लस को माइनस का बना दिया। इसके बाद आगे अगर चलें तो टू ये दोनों तो कैंसिल ही हो रहे हैं, इनको यहीं कैंसिल कर देते हैं, ये स्क्वायर रूट थ्री और ये स्क्वायर रूट थ्री, ठीक है। तो पीछे बच जाता है two plus square root five. अब ये माइनस है तो बाहर माइनस हो तो ब्रैकेट के अंदर वाले साइन चेंज हो जाते हैं, तो ये प्लस का टू था तो अब कितना हो जाएगा, माइनस का टू बन जाएगा, ठीक है। और ये माइनस का स्क्वायर रूट फाइव था तो अब बन जाएगा प्लस का स्क्वायर रूट फाइव, ठीक है। अब हम फर्दर आगे चलें तो ये कितना हो जाएगा, प्लस टू माइनस टू से कैंसिल हो जाएगा तो पीछे बच जाएगा टू स्क्वायर रूट फाइव। तो यही आपका Rationalize होने के बाद आंसर आ जाएगा या सिंप्लीफाई होने के बाद आंसर आ जाएगा। तो पार्ट नंबर थ्री आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, ये भी बिल्कुल पिछले क्वेश्चन की तरह ही है। तो इसको सॉल्व करें तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले सोल्यूशन लिखा, उसके बाद है two divide by square root five plus square root three, फिर दरमियान में है plus one divide by square root three plus square root two, ठीक है। उसके बाद माइनस इधर आ जाएगा three divide by square root five plus square root two, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसको भी Rationalize करना है तो मल्टीप्लाई डिनोमिनेटर को एक बार आ, यानी कि डिनोमिनेटर के कॉन्जुगेट से एक बार मल्टीप्लाई करेंगे और एक बार डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो पहले हिस्से को करें तो यहाँ से शुरू करते हैं। तो टू डिवाइड बाय हमारे पास है square root five plus square root three, तो मल्टीप्लाई नीचे वाले का कंजुगेट क्या हो जाएगा, square root five minus square root three, तो इसके साथ ही डिवाइड करवा देंगे square root five minus square root three, दरमियान में प्लस था तो प्लस डाल दिया। उसके बाद one divide by second term है square root three plus square root two, तो मल्टीप्लाई नीचे वाले का कंजुगेट क्या हो जाएगा, square root three minus square root two divide by square root three minus square root two. उसके बाद फिर अब माइनस है इन दी एंड तो यहाँ पे माइनस डाला और इधर क्या है थ्री, थोड़ा आगे लिख दिया, three divide by square root five plus square root two multiply square root five minus square root two divide by square root five minus square root two. तो तीनों आ, आपको मैं अलग अलग करके दिखा देता हूँ, ये एक, ये दो और ये तीन, तो तीनों के साथ हमने कॉन्जुगेट को मल्टीप्लाई और डिवाइड करवा लिया। इसके बाद आसान है पिछले क्वेश्चन की तरह, ऊपर वाले जो नॉमिनेटर्स हैं वो आपस में मल्टीप्लाई होंगे तो टू इनके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा two into square root five minus square root three और नीचे जो है A square minus B square का फार्मूला लग जाएगा क्योंकि ये तीनों जो है एक जैसे हैं, बस दरमियान में प्लस माइनस का फ़र्क है। तो फर्स्ट टर्म क्या है, स्क्वायर रूट फाइव, तो स्क्वायर रूट फाइव होल का स्क्वायर माइनस सेकेंड टर्म है स्क्वायर रूट थ्री, तो स्क्वायर रूट थ्री होल का स्क्वायर। उसके बाद फिर प्लस आ गया और इधर भी one into square root three minus square root two, ठीक है, वन लिखो या ना लिखो मर्ज़ी है, बस मैंने लिख दिया। तो यहाँ पे स्क्वायर रूट थ्री होल का square minus square root two whole का स्क्वायर, इसके बाद यहाँ पे माइनस है तो माइनस डाल दिया, ऊपर वाले नोमिनेटर्स मल्टीप्लाई कराएं तो three into square root five minus square root two और नीचे आ जाएगा divide by square root five whole का square minus square root two whole का स्क्वायर, ठीक है। अब इसके बाद आगे अगर चलें तो अब मल्टीप्लाई करवा लेते हैं, तो इसको थोड़ा ऊपर कर लेते हैं। मल्टीप्लाई करवाएं तो अभी अंदर मल्टीप्लाई नहीं करवाते because नीचे कैंसलेशन हो सकती है, तो ऊपर वाला वैसे का वैसा हिस्सा लिख लेते हैं। तो square root five minus square root three और नीचे जो है हमारे पास आ जाएगा स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल हो गया तो खाली फाइव बच जाएगा और इधर माइनस खाली थ्री बच जाएगा। इधर भी ऐसे ही होगा, वन से मल्टीप्लाई होने के बाद ये वैसे के वैसे आ जाएंगे स्क्वायर रूट टू और नीचे वाले इससे फार्मूला लग जाएगा तो स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल होगा तो पीछे बच जाएगा three, A square B square वाला, ठीक है। तो नीचे बच जाएगा थ्री माइनस टू और इधर जो है माइनस थ्री, अब ब्रैकेट में डाल देते हैं square root five minus square root two, ठीक है, और नीचे आ जाएगा फाइव स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल हो गया तो फाइव बच जाएगा और इधर टू बच जाएगा, ठीक है। फर्दर इसको आगे चलाएं तो कितना बचता है, ऊपर two into five minus square root three divide by five में से थ्री गए तो कितना बच गया टू। इधर कितना बचता है square root three minus square root two divide by three में से टू गया तो पीछे वन, और इधर कितना बचता है minus three into square root five minus square root two और नीचे आ जाएगा पाँच में से दो गया तो तीन, ठीक है। अब जो नंबर्स कैंसिल होते हैं उन्हें कैंसिल कर दो, जैसे ये इससे कैंसिल और ये इससे कैंसिल, तो अब नीचे वन बच गया दोनों जगह, तो वन जो है डिनोमिनेटर में कभी भी लिखते नहीं है, ठीक है। तो इसलिए क्या बच गया ऊपर पहले टर्म में जो है वो बच गया सिर्फ only square root five plus minus square root three. Second term में क्या बच गया square root three minus square root two. Third term में यहाँ पे माइनस है, ठीक है, तो अब ब्रैकेट ओपन हो जाएगी तो अंदर वाली अलामतें बदल जाएंगी, ठीक है। ये अगले स्टेप में कर देता हूँ, माइनस और थ्री थ्री से कैंसिल हो गया तो ब्रैकेट के अंदर बच जाएगा फाइव माइनस स्क्वायर रूट टू। याद रखिएगा जब भी बाहर माइनस होता है तो ब्रैकेट हम ज़रूर लगाते हैं क्योंकि ब्रैकेट के साथ ही साइंस चेंज होते हैं। तो जो चीज़ कैंसिल होती है उसको कैंसिल कर दो, ये इससे यहाँ पे ही कैंसिल हो रहा है, ठीक है, तो ये दोनों कैंसिल हो गए, बच गया square root five minus square root two, ठीक है। ये माइनस अंदर के साइन चेंज करेगा तो कितना आ जाएगा, प्लस फाइव स्क्वायर रूट जो है वो बन जाएगा माइनस फाइव स्क्वायर रूट, ठीक है, यानी कि ये वाला, और ये जो माइनस था ये बन जाएगा प्लस स्क्वायर रूट टू, ये वाला, ठीक है, क्योंकि बाहर माइनस था। अब जो चीज़ कैंसिल होती है उसको कैंसिल कर दो, तो कैंसिल होने वाले नंबर्स हैं ये दो और साथ में ये दो भी कैंसिल होते हैं, तो पीछे कुछ भी नहीं बचता, तो जहाँ कुछ नहीं बचता वहाँ ज़ीरो आ जाता है। तो इस तरह से आप देख सकते हो ये भी सिंप्लीफाई हो गया क्योंकि इसके नीचे कोई भी रेडिकल का साइन मौजूद नहीं है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन मुकम्मल हो गया होगा। अगले की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का पार्ट वन आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। इसमें क्या बोला जा रहा है, इफ़ अगर x बराबर हो टू प्लस के रूट थ्री के, आ, तो x minus one divide by x जो है आप मालूम कर दीजिए, ठीक है। और साथ में एक और चीज़ भी मालूम करने को कहा, x minus one divide by x whole का स्क्वायर ये किसके इक्वल होगा ये भी आप मालूम कर दीजिए, ठीक है। तो क्वेश्चन समझ तो आ गया होगा कि इसमें पूछा क्या गया है कि हमें बस x की वैल्यू बताई गई है और इसकी और इसकी वैल्यू हमें मालूम करनी है। अब सवाल ये पैदा होता है कि सर मालूम कैसे करेंगे, तो क्वेश्चन नंबर थ्री जैसे किया था वैसा ही है, मैं सॉल्व करूंगा तो आप लोगों को उम्मीद है समझ में आ जाएगा और मैं साथ साथ बताता रहूँगा, ठीक है। तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, यहाँ पे सोल्यूशन लिखेंगे। सोल्यूशन लिखने के बाद जो वैल्यू हमें दी गई है x की वो लिख लेंगे। तो x बराबर बताया गया है टू प्लस स्क्वायर रूट थ्री के, ठीक है। तो आ, हमें क्या मालूम करना है, हमें मालूम करना है x minus one divide by x की वैल्यू। तो अगर आप ध्यान से देखो तो x की वैल्यू तो क्वेश्चन में ही बता दी गई है, तो अगर हम वन डिवाइड बाय x की वैल्यू मालूम कर लें जो कि इस वक्त हमें नहीं मालूम, तो दोनों को आपस में माइनस करने से हम इसकी वैल्यू मालूम कर लेंगे। कैसे? आ, सबसे पहले तो आपको वन डिवाइड बाय एक्स की वैल्यू कैसे मालूम करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में सीख चुके हो, तो वैसे ही मालूम करेंगे। आ, जैसे x इसके इक्वल है तो वन डिवाइड बाय एक्स किसके इक्वल होगा, तो वन के यानी वन की जगह वन लिख दो और x किसके इक्वल है वो तो क्वेश्चन में बताया गया है, तो x की जगह x की वैल्यू लिख दो, ठीक है। अब ये वन डिवाइड बाय एक्स की वैल्यू नहीं है, आ, ये भी मैंने क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर बताया था। आ, जो वन डिवाइड बाय एक्स की वैल्यू होती है या जो सिंप्लीफाई फॉर्म में वन डिवाइड बाय एक्स की वैल्यू होगी वो हम इस्तेमाल करेंगे, उस उसको मानेंगे हम वन डिवाइड बाय एक्स की वैल्यू। यानी कि आसान लफ्ज़ों में अगर बताऊं कि नीचे ये रेडिकल का साइन नहीं होना चाहिए, तो इसको ख़त्म ज़रूर करना है। तो इसको ख़त्म करने के लिए वही Rationalize करेंगे हम, आ, इसके डिनोमिनेटर के कॉन्जुगेट से इसको मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री अगर किया है तो नहीं किया डायरेक्ट ये देख रहे हो तो आप वो पहले देख लीजिए क्वेश्चन, काफ़ी चीज़ें उसमें आप समझ लोगे जो शायद मैं यहाँ ना बता पाऊँ, ठीक है। तो डिनोमिनेटर के कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई और डिवाइड मैंने करवा दिया। अब ऊपर वाला नोमिनेटर नोमिनेटर से मल्टीप्लाई होगा तो वन से मल्टीप्लाई हो जाएगा टू माइनस के रूट थ्री, और नीचे जो है आ, टू प्लस स्क्वायर रूट थ्री है, ठीक है, और यहाँ पे two minus square root three है, ठीक है। तो इनको मैं डायरेक्ट भी कर सकता था, लेकिन चलो अगले स्टेप में फार्मूला अप्लाई कर देते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पे कौन सा फार्मूला लगेगा, ऊपर तो आ जाएगा two minus square root three ही और नीचे हमारे पास आ जाएगा टू होल का स्क्वायर, because अगर आप ध्यान से देखो तो ये एक जैसी वैल्यूज़ हैं और दरमियान में माइनस है। तो यहाँ पे कौन सा फार्मूला लगेगा, जब भी ए प्लस बी और ए माइनस बी यानी दोनों सेम हो तो वो बराबर होता है a square minus b square के, ठीक है। तो ये वाला फार्मूला यहाँ पर लग जाएगा, ठीक। तो हर क्वेश्चन में मैं इसलिए बताता हूँ कि हो सकता है कुछ बच्चे इसी क्वेश्चन को देखें, that's why. तो फार्मूले के अकॉर्डिंगली यहाँ पे आ जाएगा टू होल का स्क्वायर और यहाँ पे आ जाएगा स्क्वायर रूट थ्री होल का स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। इसको ऊपर करते हैं, ऊपर करें तो अब नीचे आ जाएगा two minus square root three divide by two to the कितना होता है फोर, और स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल हो जाएगा, sorry square root square root से कैंसिल हो जाएगा तो पीछे बच जाएगा थ्री, तो नीचे आ जाएगा two minus square root three divide by one. तो वन नीचे जो है वो कभी भी लिखते नहीं है, ठीक है। ये बात तो पता होगी, जैसे टू लिखा होता है तो उसके नीचे हमेशा वन होता है, जो कि एलसीएम जब लेते हैं तब आपको वहाँ नज़र आ जाता है, क्योंकि आ, लेकिन जैसे प्लस नहीं लिखते इसी तरह नीचे वन भी नहीं लिखते, तो इसलिए इन दी एंड मैं यहाँ पे लिख देता हूँ two minus square root three, ये हमारे पास क्या आ गया वन डिवाइड बाय एक्स की वैल्यू आ गई, ठीक है। तो आप इसको ऐसे, सॉरी अभी आपको पूरा नज़र आ रहा होगा, ऐसे बॉक्स भी कर सकते हो, ठीक है, इसको मार्कर से भी लिख सकते हो या आप थोड़ा ध्यान इसका रखिएगा, ठीक है। बल्कि हम ऐसा करते हैं, आ, इनका नाम रख लेते हैं हम लोग, ठीक है, ताकि आप लोग और अच्छे से समझ पाओ। आ, क्यों के क्यों नाम रखेंगे, because अब हमें देखिए x minus one divide by x हमें चाहिए, तो x की वैल्यू को और वन डिवाइड बाय एक्स की वैल्यू को आपस में माइनस करेंगे या सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारे पास ये आ जाएगा, ठीक है। तो मैं ऐसा कर लेता हूँ, आ, इसको मैं नाम दे देता हूँ इक्वेशन वन का, ठीक है, और इसको नाम दे देता हूँ इक्वेशन टू का, ठीक है। अब आ, यहाँ पे माइनस करना है ना, तो माइनस माइनस कैसे करेंगे हम, आप यहाँ पे लिखेंगे by subtracting equation two from one, हम वन में से सेकंड इक्वेशन निकाल देंगे तो हमारे पास x minus one divide by x आ जाएगा। जैसे आ, यानी कि फ्रॉम वन, इक्वेशन वन में से निकालना है ना, तो इक्वेशन वन कौन सी है, इक्वेशन वन हमारे पास ये वाली है, ठीक है। तो इक्वेशन वन में x को हम, यानी इक्वेशन वन में इधर x है तो इधर x लिख लो, और इक्वेशन टू में वन डिवाइड बाय एक्स है तो ये आ गया वन डिवाइड बाय एक्स। तो वन में से टू को निकाल रहे हैं तो इनके दरमियान में माइनस आ जाएगा, ठीक है। यानी कि जो जिसमें से हम माइनस कर रहे होते हैं वो पहले रखते हैं और जिसको निकाल रहे होते हैं वो बाद में रखते हैं, ठीक है। तो इसीलिए ताकि तरतीब आपकी x minus one divide by x की बन सके। उसके बाद आगे अगर चलेंगे तो x की वैल्यू किसके इक्वल थी, ऊपर हम देख सकते हैं जो कि क्वेश्चन में भी दी गई थी, two plus square root three, तो आप यहाँ पे लिख दोगे two plus square root three, उसके बाद दरमियान में इनके क्या है माइनस, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस इक्वेशन जो उसके बाद अब वन में से टू निकालनी है, टू हमारे पास क्या है ये, तो ये क्या है two minus one divide by x बराबर है टू माइनस के रूट थ्री, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। मैं एक बार इस इक्वेशन को, यानी इसके अंदर भी थोड़ा फ़र्क ना कर दीजिएगा, ऐसे मत कर दीजिएगा by subtracting equation one from two. आज फ्रॉम का मतलब होता है से, ठीक है, यानी एक में से दूसरी इक्वेशन निकाल रहे हैं, तो इसलिए पहले एक इक्वेशन x थी तो x लिखा और x के साथ में वैल्यू लिख दी। इसी तरह दूसरी इक्वेशन में वन डिवाइड बाय एक्स था तो वन डिवाइड बाय एक्स की यहाँ पे वैल्यू लिख दी, और क्योंकि माइनस कर रहे हैं तो फिर ये माइनस के साइन डाल दिए, ठीक है। अब मुझे लगता है कि समझ में आ गया होगा। अब हम इससे इजीली वैल्यू मालूम कर लेंगे। आ, कैसे, ब्रैकेट्स ओपन कर दो, two plus square root three minus, बाहर माइनस है तो ब्रैकेट के अंदर के साइन बदल जाएंगे, तो पॉजिटिव टू जो है वो नेगेटिव टू में बदल जाएगा और नेगेटिव स्क्वायर रूट थ्री जो है वो पॉजिटिव स्क्वायर रूट थ्री में बदल जाएगा। आगे चलें तो जो आ, ये इससे कैंसिल हो जाएगा क्योंकि सेम नंबर है ऑपोजिट साइन के साथ, तो प्लस माइनस एक दूसरे को कैंसिल करता है, पीछे बच जाएगा आ, क्या चीज़ हमारे पास टू स्क्वायर रूट थ्री, ठीक है। या फिर इसको थोड़ा सा आसान करूँ तो square root three plus square root three, तो ये किसके बराबर हो जाएगा, जैसे आ, यहाँ पे अगर लिखा हो हमारे पास आ, ए प्लस ए, तो वो किसके इक्वल हो जाता है टू ए के, क्योंकि जिन जहाँ पे कुछ नहीं होता वहाँ वन होता है। तो ठीक इसी तरह यहाँ पे भी वन है और यहाँ पे भी वन है, तो वन वन आपस में क्या हो जाएगा टू हो जाएगा। तो इसलिए डायरेक्ट ही लिख देते हैं ताकि क्वेश्चन जो है आप लोगों को छोटा लगे। तो यहाँ पे आ जाएगा टू स्क्वायर रूट थ्री, तो ये किसकी वैल्यू आ गई x minus one divide by x की वैल्यू। तो इस तरह से जैसे आपने x minus one divide by x की वैल्यू मालूम करी, इसी तरह दूसरी भी मालूम हो जाएगी। लेकिन उम्मीद करता हूँ ये चीज़ आपको समझना ज़रूरी है क्योंकि क्वेश्चन नंबर टू भी ऐसे ही इसका पार्ट होगा कि आप क्या करेंगे, क्वेश्चन के अंदर x की वैल्यू दी गई है तो वो x की वैल्यू को आप लिखकर वन डिवाइड बाय एक्स की वैल्यू मालूम करें, और फिर उसके बाद जैसे अगर x minus one divide by x कहा है तो सब्ट्रैक्ट कर लो, और अगर x plus one divide by x जैसे कि अगले पार्ट में कहेंगे तो ऐड कर लेंगे हम, जो कि अभी आप देखोगे। तो बहरहाल आ, ये हमारे पास पहला जो क्वेश्चन का हिस्सा था वो हमने मालूम कर लिया। आ, दूसरे आ, दूसरी चीज़ क्या पूछी गई थी ये तो मालूम हो गई। आ, दूसरी चीज़ हमसे पूछी गई थी ये वाली, ठीक है। तो x minus one divide by x whole का स्क्वायर, तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं, तो यहाँ पे लिख लेते हैं नाउ, आप भी मार्कर से लिख लीजिएगा ताकि उसको पता चल जाए कि आप क्या मालूम कर रहे हो। तो x minus one divide by x whole का स्क्वायर जो है अब हमें आ, मालूम करना है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मार्क मैंने यहाँ पे डाल दिया। तो अब ये मालूम करना है हमें, तो ये मालूम करने के लिए हमें क्या करना होगा, अगर हम x minus one divide by x का मुकम्मल स्क्वायर ले लें या होल का स्क्वायर ले लें तो हम इजीली मालूम कर सकते हैं, क्योंकि x minus one divide by x की वैल्यू तो आपको ऊपर ही नज़र आ रही है। तो हम यही करते हैं, आ, यहाँ पे आ, लिख लेते हैं क्या चीज़ जो कि क्वेश्चन में हमारे पास है, तो यहाँ पे लिख लेते हैं। थोड़ी इंग्लिश लिखने का ये फ़ायदा होता है कि क्वेश्चन जो है वो थोड़ा सीक्वेंस में आ जाता है। We have we have का मतलब होता है हम जानते हैं, क्या चीज़ जानते हैं कि x minus one divide by x किसके इक्वल है, टू स्क्वायर रूट थ्री के, ठीक है। ये वैल्यू तो हम जानते हैं क्योंकि क्वेश्चन में अभी अभी तो मालूम हमने की है, ठीक है। तो अब इस वैल्यू को इस्तेमाल करते हुए हम ये मालूम कर लेंगे। कैसे? अगर मैं इस आ, यानी math का रूल होता है इक्वेशन के दोनों तरफ आप कुछ भी कर सकते हो। आ, जैसे अगर मैं इधर स्क्वायर लेना चाहूँ तो इधर भी ले सकता हूँ, लेकिन शर्त यह है कि दोनों तरफ लेना होगा, तो उससे हमें फ़र्क नहीं है। हमें क्वेश्चन में यही चीज़ मालूम करनी है कि होल का स्क्वायर मालूम करिए। तो आप यहाँ पे लिखिए x minus one divide by x is equal to two square root three, और उसके बाद जो है मैं इधर भी स्क्वायर ले लूँगा और इधर भी स्क्वायर ले लूँगा। आप यहाँ पे स्टेटमेंट भी लिख सकते हो, taking square on both side, या डायरेक्ट भी कर सकते हो, लेकिन ये लिख दीजिएगा we have, हम जानते हैं, ठीक है, कि इससे क्वेश्चन जो है वो थोड़ा ऑर्गेनाइज हो जाएगा आप लोगों का। तो दोनों तरफ स्क्वायर ले लिया। स्क्वायर लेने के बाद अब हम क्या करेंगे, आ, इस स्क्वायर को ओपन मत करिएगा। क्यों? क्योंकि इसी हालत के अंदर ही उसने पूछा है कि ये किसके बराबर होता है। तो आप जस्ट यहाँ पे सिर्फ इस हिस्से को सॉल्व कर दीजिए। इस हिस्से को सॉल्व करेंगे तो देखिए two square root three whole का स्क्वायर है, ठीक है। तो इसको अलग अलग करके दिखाऊं तो टू का स्क्वायर है और साथ में स्क्वायर रूट थ्री होल का स्क्वायर है, ठीक है। तो टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा, फोर। तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ फोर, और चलो इस हिस्से को तो मैं आपके लिए यहाँ पे अलग ही कर देता हूँ, इसको मिटा देते हैं। और टू टू द फोर हो गया, और ये multiply square root three whole का स्क्वायर था तो ये इससे कैंसिल हो गया, तो फोर मल्टीप्लाई क्या हो गया थ्री, तो फोर थ्री द कितना होता है ट्वेल्व, तो x minus one divide by x whole का स्क्वायर जो है वो इसके इक्वल ट्वेल्व के इक्वल आ गया, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ में आ गया होगा। आ, हमसे आ, इस ये वैल्यू ये वाली वैल्यू मालूम करने को बोला था, ये भी मालूम कर ली। हमें ये वाली वैल्यू मालूम करने को बोला था, ये भी हमने मालूम कर लिया, ठीक है। तो ये दोनों वैल्यूज़ मालूम हो गई, और कैसे मालूम हुआ वो उसके ऊपर तो मैं काफ़ी डिटेल में आपसे बात कर चुका हूँ, ठीक है। तो ये देख सकते हैं आप, दोनों चीज़ें मालूम कर ली। उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। अगले पार्ट की तरफ चलते हैं। तो पार्ट नंबर टू आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है। आ, ये भी आसान सवाल है, बस थोड़ा लंबा है। अगर आपने पिछले क्वेश्चंस अच्छे से किए हैं और इस क्वेश्चन को अच्छे से देख लेंगे तो आपको ये समझ में ईजीली आ जाएगा। क्वेश्चन को पढ़ूँ तो क्वेश्चन में पिछले पार्ट की तरह ही एक x की वैल्यू दी गई है, ठीक है, और आपने x plus one divide by x इसकी वैल्यू मालूम करनी है, x square plus one divide by x square इसकी वैल्यू मालूम करनी है, और x cube plus one divide by x cube इसकी वैल्यू मालूम करनी है। और क्वेश्चन में नीचे हिंट भी दिया गया है, ठीक है। हिंट आ, के अंदर क्या बताया गया है कि आपने आ, ये वाली वैल्यू इस्तेमाल करनी है इसको मालूम करने के लिए, और ये वाली वैल्यूज़ या ये वाला फार्मूला इस्तेमाल करना है इसको मालूम करने के लिए, ठीक है। तो ये बात ध्यान रहे कि इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए टीचर्स जो हैं मुख्तलिफ फार्मूले इस्तेमाल कर लेते हैं, जैसे कि इसको मालूम करने के लिए ए प्लस बी होल का स्क्वायर वाला फार्मूला इस्तेमाल कर लेते हैं, इसके लिए ए, ए प्लस बी होल का क्यूब वाला फार्मूला इस्तेमाल कर लेते हैं। तो मेरे ख्याल से ये जो फार्मूलाज दिए गए हैं इसी को आप याद करिएगा और याद करने के बाद इसी के थ्रू एक क्वेश्चन सॉल्व करिएगा, तभी तो आ, इसके यहाँ पे लिखने का फ़ायदा होगा मेरे ख्याल से तो ये, बाकी आप अपने टीचर से पूछ लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए इससे सॉल्व करते हैं। सॉल्व करें तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो इधर लिखेंगे सोल्यूशन। सोल्यूशन लिखने के बाद जो वैल्यू दी गई है एक्स की दी गई है तो एक्स की वैल्यू लिख लेंगे। तो एक्स की वैल्यू हमारे पास है square root five minus square root two divide by square root five plus square root two, ठीक है। अब आ, पिछले क्वेश्चन की तरह x की वैल्यू दी गई है, लेकिन हमें क्या मालूम करना है, x plus one divide by x, ठीक है। सबसे पहले ये मालूम करेंगे। अब ये मालूम करने के लिए x की वैल्यू तो है हमारे पास वन डिवाइड बाय एक्स की वैल्यू और मालूम कर लेते हैं। तो वन डिवाइड बाय एक्स की वैल्यू मालूम करना आप लोगों को अब आ गई होगी। तो वन डिवाइड बाय एक्स की वैल्यू मालूम करेंगे तो इधर लिख लेते हैं वन डिवाइड बाय एक्स, और इधर जो है वो क्या आ जाएगा, वन की जगह वन और जो x की जगह हमारे पास ये वाली वैल्यू है ना, तो इस पूरे को ऐसे का ऐसा लिख लो x की जगह। तो यहाँ पे आ जाएगा square root five minus square root two divide by square root five plus square root two, ठीक है। इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, बस ये x की वैल्यू थी तो मैंने ये पूरी की पूरी ऐसी की ऐसी लिख ली, ठीक है। अब अगले स्टेप में आ, हम इसे फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे। आ, वो कैसे, देखिए अगर कहीं पे लिखा होता है one divide by a divide by b, ठीक है, हमारे पास भी ऐसी सिचुएशन है ना, ऊपर एक नॉमिनेटर है और नीचे फ्रैक्शन मौजूद है। तो ऐसे में हम क्या करते हैं, यानी इस हिस्से से हम समझने की कोशिश करते हैं। ऐसे में इसको हम इस तरह से सॉल्व करते हैं कि यहाँ पे ये जब ऊपर जाता है तो ये उलट जाता है, ठीक है। जैसे वन यहाँ पे रह जाएगा और मल्टीप्लाई डाल के, यानी कि अभी मैं ऐसे बता देता हूँ पहले, मल्टीप्लाई डाल के इसको लिख देंगे बी डिवाइड बाय ए, ठीक है। तो इस चीज़ को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है, बी डिवाइड बाय ए। इसको काफ़ी टीचर या काफ़ी जगह पे शायद आपने ऐसे भी देखा हो, अगर one divide a divide by b लिखा हो, सेकंड चैप्टर में आपको याद आया होगा, तो हम डिवीजन को मल्टीप्लाई में चेंज करने के लिए हम क्या करते थे, इसको उलट देते थे, ठीक है। तो one multiply b divide by a बना देते थे, ठीक है। तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं। तो I hope इसकी प्रैक्टिस होगी, नहीं तो मैं अभी आपको बता रहा हूँ, इसको सीख लीजिए। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे ये डिवाइड हो रहा है, ठीक है। तो हमने इसको किस में चेंज कर दिया, मल्टीप्लाई में चेंज कर दिया। तो उम्मीद करता हूँ ये चीज़ समझ में आ गई होगी, बस आ, इतनी ही कोशिश कर सकता था, बाकी आप टीचर से पूछिए। तो अब ये नीचे से ऊपर जाके क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ वन मल्टीप्लाई, ये नीचे से जाके ऊपर उल्टेगा तो आ, नीचे वाला डिनोमिनेटर ऊपर आ जाएगा, तो ये आ जाएगा square root five plus square root two divide by square root five minus square root two, ठीक है। जैसे one divide by a divide by b ऐसे लिखा था ना, तो इसको मैंने कैसे किया था, one multiply b divide by a, उलट दिया था, नीचे वाला ऊपर चला गया और ऊपर वाला नीचे, ठीक है। इसी तरह ये देखिए आप यहाँ पे आप प्लस जो है ये वाला हमने ऊपर कर दिया और ये वाला जो था नॉमिनेटर उसको हमने नीचे कर दिया, ठीक है। तो कुछ ज़्यादा ही बता दिया मैंने, तो जहाँ पे आप कंफ्यूज हो, उस, ज़्यादा समझ रहे हो तो उसको आगे कर लो, आपके पास हमेशा से ऑप्शन रहता है, इसलिए परेशान मत होइएगा। तो वन किसी के साथ भी मल्टीप्लाई होता है तो वो वही आंसर आ जाता है। तो one divide by x basically आ गया five plus square root two, यहाँ पे square root five minus square root two, ठीक है। तो ये हमारे पास वन डिवाइड बाय एक्स की वैल्यू आ गई। तो क्वेश्चन में क्या करते हैं कि ऐसे इसके बाद डायरेक्ट ये लिख लेते हैं, लेकिन मैंने ये क्वेश्चन इसलिए थोड़ा लंबा आपको लगेगा क्योंकि मैंने यहाँ पे सारे स्टेप डाले हैं। आप चाहो तो इसको समझ लो, तो आ, इसको मिटा मिटा दो यहाँ से डायरेक्टली, इसके बाद जो है ये वाला स्टेप लिख लो तो आपका थोड़ा छोटा हो जाएगा, वक्त भी बच जाएगा, ठीक है। लेकिन प्रॉपर वे से ये ऐसे ही होगा, ठीक है। यहाँ पे वन डिवाइड बाय एक्स चल रहा है, तो अब हमारे पास क्या आ गया, एक्स की वैल्यू भी आ गई और वन डिवाइड बाय एक्स की वैल्यू भी आ गई, ठीक है। तो अब आप यहाँ पे इसको नाम दे दीजिए बेशक वन का, ठीक है, और इसको नाम दे दीजिए बेशक टू का, या नाम ना भी दो तो आप लिख सकते हो बाय एडिंग, ठीक है। तो हर तरह से क्वेश्चन सॉल्व हो सकता है, बस क्वेश्चन सही होना चाहिए। तो ये लिख लिया by adding equation one and two, और ये मैंने क्यों लिखा है क्योंकि आप देखिए हमें मालूम करना है x plus one divide by x, ठीक है। तो x हमारे पास इक्वेशन वन में मौजूद है और one divide by x equation two में मौजूद है, ठीक है। तो दोनों को हमने ऐड कर लिया। तो x की वैल्यू में जो है ऊपर जो है माइनस है, ठीक है, बाकी तो आ, मैं यहाँ पे लिख लूँ पहले x plus one divide by x, दोनों इक्वेशन ऐड हो रही हैं, तो x हमारे पास है square root five minus square root two divide by square root five plus square root two, ठीक है। तो आप देख सकते हो ऊपर से आप देख के लिख लीजिएगा, ये चीज़ दोनों फ्रेम में अब मौजूद है। तो ये हमारे पास इक्वेशन वन थी, ठीक है, जो कि मैंने यहाँ पे लिख ली। अब दोनों को ऐड कर रहे हैं तो दरमियान में यहाँ पे प्लस है तो प्लस आ जाएगा। उसके बाद वन डिवाइड बाय एक्स इसके इक्वल है, वो है five plus square root two, और यहाँ पे आ जाएगा square root five minus square root two, ठीक है। ये आपको यहाँ पे नज़र आ रही है इक्वेशन टू। तो यहाँ से मैंने वन डिवाइड बाय एक्स की वैल्यू इधर लिख ली, एक्स की वैल्यू इधर लिख ली, दरमियान में ऐड हो रहा है तो ऐड कर दिया। अब हम इजीली इसको जैसे पिछले क्वेश्चन में हमने क्वेश्चन किया था वैसे ही करेंगे। तो आ, पिछले क्वेश्चन में हमने क्या किया था, आ, हम क्या करेंगे, इनके नीचे वाले का कॉन्जुगेट को मल्टीप्लाई और डिवाइड करवा देंगे। इस तरह नीचे वाले नीचे से जो रेडिकल का साइन है वो बेसिकली हमने ख़त्म करना है दोनों तरफ से, ठीक है। तो पिछले क्वेश्चंस की तरह ही है, मैं लिखूँगा तो आपको समझ में आना चाहिए। तो यहाँ पे इक्वल का साइन डाल देते हैं, इधर है five minus square root two, फिर square root five plus square root two, ठीक है। तो इसका कॉन्जुगेट, नीचे वाले का कॉन्जुगेट है square root five minus square root two, ठीक है, क्योंकि दरमियान में प्लस था तो अब यहाँ पे कॉन्जुगेट में माइनस हो जाता है, और यहाँ पे आ जाएगा square root five minus square root two. काफ़ी टीचर इसको जो है इन दोनों का एलसीएम लेके भी कर लेते हैं तो वो भी ठीक होता होगा, ठीक है, लेकिन मेरे लिहाज से ये क्वेश्चन ऐसे होना चाहिए, Rationalize करना सीख रहे हैं तो नीचे वालों को Rationalize जो है इस तरीके से कर सकते हैं। तो वैसे भी कर लीजिएगा अगर आपके टीचर कहते हैं, लेकिन मैं इसको ऐसे करता हूँ तो इसलिए इसको ऐसे बता रहा हूँ, ठीक है। एग्जाम्पल्स में भी ऐसे की और प्रैक्टिस भी इस पूरी एक्सरसाइज में ऐसे ही करवाई है तो ऐसे ही करना चाहिए। उसके बाद आ, आगे अगर चलें तो यहाँ पे भी ऐसे ही करेंगे, square root five plus square root two divide by square root five minus square root two, तो मल्टीप्लाई, उसके बाद नीचे वाले का कंजुगेट लेंगे तो प्लस आ जाएगा, तो square root five plus square root two आ जाएगा और यहाँ पे square root five plus square root two आ जाएगा, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि ये दोनों के कंजुगेट मैंने मल्टीप्लाई और डिवाइड करवा दिए। अब नोमिनेटर नोमिनेटर से मल्टीप्लाई हो जाएगा दोनों के और डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर से, तो मल्टीप्लाई करें तो अब मैं आपको बता दूं, देखिए ये और ये दोनों सेम है, क्योंकि ये सेम है तो मैं इनको ऐसे भी लिख सकता हूँ five minus square root two whole का स्क्वायर, ठीक है। और इधर भी देखिए ये और ये एक जैसे हैं, ठीक है। पहले मैं बता देता हूँ ताकि जब लिखूँ तो आपको परेशानी ना हो। फाइव प्लस स्क्वायर रूट टू ये होल का स्क्वायर, ठीक है। तो ऊपर वालों को तो मैं ऐसे लिख लूँगा, नीचे देखें तो एक बार प्लस है और एक बार माइनस है, तो इसको मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूँ ना, जैसे अभी तक करते आ रहे हैं, A plus A square minus B square, ये वाला फार्मूला लग जाएगा, तो यहाँ पे ये ऐसे हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि एक बार प्लस है और एक बार माइनस और सेम टर्म्स हैं, ठीक है। तो इस तरह से दोनों फार्मूलाज आपने वैसे पिछले क्वेश्चंस में इस्तेमाल किए हैं, परेशानी होनी नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी मैंने आपको ये चीज़ डिटेल से थोड़ी बता दी है। तो चलिए इसको डायरेक्ट लिखता हूँ फार्मूले की शेप में। आ, तो यहाँ पे ऊपर आ जाएगा हमारे पास square root five minus square root two whole का स्क्वायर, और नीचे आ जाएगा स्क्वायर रूट फाइव होल का square minus square root two whole का स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद आगे अगर चलें तो प्लस, और यहाँ पे भी आ जाएगा square root five plus square root two, क्योंकि दोनों जगह प्लस है तो इसलिए प्लस होल का स्क्वायर आ जाएगा, और नीचे हमारे पास आ जाएगा वही चीज़ स्क्वायर रूट फाइव होल का square minus square root two whole का स्क्वायर। दोनों जगह फार्मूला लग गए। अब फार्मूले तो आपको आते ही है, यहाँ पे कौन सा फार्मूला A plus sorry A minus B है पहले में, तो ए माइनस बी होल का स्क्वायर किसके इक्वल होता है, वो होता है A square plus B square और माइनस टू ए बी। और ये वाला फार्मूला कौन सा होगा, ये होगा ए प्लस बी होल का स्क्वायर लगेगा, जो कि बराबर होता है A square plus B square plus two A B, ठीक है। अगर दरमियान में माइनस हो तो minus two A B, plus हो तो प्लस टू ए बी होता है। तो दोनों फार्मूले मैंने बता दिए, तो ये दोनों अब मैं लगाऊंगा यहाँ पर। तो फार्मूले के अकॉर्डिंग मैं लिख सकता हूँ, फर्स्ट टर्म हमारी फाइव है, फाइव होल का स्क्वायर, उसके बाद लास्ट टर्म हमारी टू है तो टू होल का स्क्वायर, उसके बाद दरमियान में माइनस आता है, माइनस है तो माइनस आ जाएगा, टू इंटू फर्स्ट टर्म क्या है हमारे पास फाइव और लास्ट टर्म क्या है टू, ठीक है। तो इस तरह से ये फार्मूला लग गया यहाँ पर। और इसी तरह नीचे जो है फाइव स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल हो जाएगा तो फाइव बच जाएगा, उधर भी स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल हो जाएगा तो टू बच जाएगा, दरमियान में प्लस है तो प्लस डाल दिया, और इधर भी हम ऐसे ही करेंगे, ठीक है। ये हमारी जो है फर्स्ट टर्म है, ये हमारी लास्ट टर्म है, ठीक है। तो आवाज़ से आप अंदाज़ा लगाइएगा। तो फार्मूला क्या होता है, फर्स्ट टर्म होल का स्क्वायर, ठीक है, एक तो मुझे यहाँ लिख देना चाहिए, आ, ए प्लस वाला है तो ए प्लस बी होल का स्क्वायर बराबर होता है फर्स्ट का स्क्वायर यानी ए का square plus B last term B का स्क्वायर और फिर plus two into first term और इंटू लास्ट टर्म, ऐसे होता है, ठीक है। तो आ, इसके अकॉर्डिंगली फर्स्ट टर्म हमारी स्क्वायर लिख लिया, प्लस लास्ट टर्म क्या है हमारे पास स्क्वायर रूट टू होल का स्क्वायर, उसके बाद प्लस टू फर्स्ट टर्म क्या है square root five, last term क्या है स्क्वायर रूट टू। तो ये हमारा हो गया। नीचे स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल हो जाएगा तो फाइव और यहाँ पे टू का स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल हो जाएगा तो टू आ जाएगा, ठीक है। इस फार्मूले को यहाँ से रिमूव कर देते हैं, ठीक है। अब जो है आगे अगर चलें तो अब हम इधर क्या करेंगे, इधर स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल हो जाएगा तो फाइव, स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल हो जाएगा तो टू माइनस टू और यहाँ पे आ जाएगा फाइव, ठीक है, और टू, ठीक है। जिसको मैं ऐसे इकट्ठा करना चाहूँ तो मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ फाइव मल्टीप्लाई बाय टू, क्योंकि दोनों रूट के अंदर ही तो हैं, और नीचे पाँच में से दो गए तीन बच जाएगा। इधर भी ऐसे ही होगा, स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल, स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल तो टू बच जाएगा, प्लस टू और फाइव है और टू है तो दोनों को मैं इकट्ठा भी लिख सकता हूँ। तो इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं और मल्टीप्लाई टू लिख देते हैं और डिवाइड बाय नीचे पाँच में से दो गए तो तीन बच जाएंगे। फर्दर इसको आगे चलाएं तो पाँच और दो कितने होते हैं सात, और यहाँ पे minus two, five to the ten होता है तो टेन लिख दिया, और नीचे आ जाएगा थ्री, यहाँ पे भी फाइव और टू सेवन प्लस टू और फाइव टू द टेन आ जाएगा और यहाँ पे थ्री आ जाएगा, ठीक है। अब इन दोनों का एलसीएम ले लेते हैं, ठीक है। तो नीचे से देख लें Rationalize हो गया, रेडिकल का साइन ख़त्म हो गया। तो जब एलसीएम लेंगे तो एलसीएम में आप लोगों को पता है जब भी आ, ये तो इसके डिनोमिनेटर दोनों के तीन हैं, एक जैसे हैं, तो इसको वैसे का वैसा लिख लेंगे, या दूसरे लफ्ज़ों में थ्री थ्री, तो थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री वन ज़ा थ्री, तो थ्री एलसीएम आ जाएगा। अब एलसीएम में क्या करते हैं, एलसीएम में ये चीज़ होती है जब भी ये वाला नंबर और ये वाला नंबर या यहाँ की वैल्यू यहाँ की वैल्यू आपस में एक जैसी हो तो ऊपर वाला नोमिनेटर वैसे का वैसा इधर लिख लेते हैं, ठीक है। तो हम थ्री और थ्री ये और ये एक जैसा है तो इसलिए ऊपर वाला seven minus two square root ten वैसे का वैसा लिख लिया, यहाँ दरमियान में प्लस है तो प्लस डाल लिया, तो ये भी वैसे का वैसा आ गया, ठीक है। अब जो है जो चीज़ कैंसिल होती है, यस बिल्कुल ये इससे कैंसिल हो गया, पीछे बच गए सात और सात, दोनों प्लस की वैल्यू है तो सेवन सेवन कितना होता है फोर्टीन, और नीचे हमारे पास थ्री है तो थ्री आ गया। तो x plus one divide by x हमारे पास किसके आ गया, फोर्टीन डिवाइड बाय थ्री के आ गया, ठीक है। तो क्वेश्चन में हमसे आ, यही पूछा गया था, अगर आप देखो तो आ, कि आप पहले x plus one divide by x की वैल्यू मालूम कर दो। तो अब हमने ये सारा प्रोसीजर अपना कर x plus one divide by x की वैल्यू मालूम कर ली। तो अब हम और आगे चलेंगे। अब हमें मालूम करना है, यहाँ पे लिख लीजिए नाउ, क्या चीज़ मालूम करनी है कि हमें मालूम करना है x square plus one divide by x square is equal to question mark. ऐसे आप क्वेश्चन मार्क डाल दीजिए, ब्लू से ही आप नाउ लिख दीजिएगा यहाँ पे, ठीक है। नाउ लिखने के बाद आप ये मार्कर से लिख दें जिससे पता चल जाएगा कि हाँ भाई अब क्या मालूम करने जा रहे हैं। तो अब हम ये कैसे मालूम करेंगे, अब ये हम अपने फार्मूला इस्तेमाल नहीं करेंगे x plus one divide by x whole का स्क्वायर, हम जो क्वेश्चन में दिया गया है उस फार्मूले के अकॉर्डिंग मालूम करेंगे। तो क्वेश्चन में कौन सा है ये आप लोग याद कर लीजिएगा। हमें स्क्वायर मालूम करना है, यानी कि अगर आप ध्यान से देखें तो ये भी स्क्वायर है तो यहाँ पे भी स्क्वायर है, ये भी स्क्वायर है तो यहाँ पे भी स्क्वायर है। तो it's mean के आ, ये वाला फार्मूला हम इस्तेमाल करेंगे इसको सॉल्व करने के लिए। और देखिए यहाँ पे भी क्यूब है तो यहाँ पे भी क्यूब है, यहाँ पे भी क्यूब है और यहाँ पे भी क्यूब है, तो it's mean दूसरा फार्मूला हम दूसरे हिस्से को मालूम करने के लिए करेंगे, ठीक है। तो ये फार्मूला आपको याद होगा तो इसको आप ये नीचे लिख लीजिए। तो यहाँ पे मैं लिख लूँगा फार्मूला, ठीक है। बल्कि फार्मूला लिखने से पहले आपको जो चीज़, क्योंकि अब अलग से वैसे तो x की वैल्यू इधर भी है, आप इसको भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मेरे लिहाज से यहाँ पे आप लिख दीजिए we know, ठीक है, हम जानते हैं क्या कि x plus one divide by x जो है वो किसके इक्वल है, फोर्टीन डिवाइड बाय थ्री के, ठीक है, क्योंकि हम इसको थोड़ा सेपरेट कर लेते हैं। यहाँ तक एक हिस्सा मालूम हो गया, अब दूसरा मालूम कर रहे हैं तो इसके अंदर ये वैल्यू हमने यहाँ पे अलग से मेंशन कर दिया। आप डायरेक्ट भी कर सकते हो, इसमें मसला है नहीं, लेकिन मेरे लिहाज से थोड़ा ऑर्गेनाइज कर देते हैं इसको ताकि आप लोगों को मसला ना रहे। तो x, x plus one divide by x की वैल्यू मालूम है तो फार्मूला अब जो दिया गया वो लिख लो। तो यहाँ पे लिख लेते हैं फार्मूला, ठीक है, जो कि आपको दिया गया है। फार्मूला कौन सा है, हम ऐसा करते हैं ऊपर से कॉपी कर लेते हैं ताकि लिखना ना पड़े और आपको अलग से नज़र भी आ जाएगा। तो ये हमने किया यहाँ से कॉपी और इधर पेस्ट कर देते हैं, तो ये हमने पेस्ट कर दिया, ठीक है। तो आप इस तरह से आ, ये फार्मूला लिख लीजिएगा, ठीक है, जो फार्मूला आपको दिया गया था। तो इस फार्मूले को हम इस्तेमाल कर रहे हैं। तो अब आप देखिए इस फार्मूले को इस्तेमाल कैसे करेंगे। आ, जैसे हम ये हमारे पास दिया गया है ना, तो आपको ये चीज़ बस जहन में रखनी है कि आप ये हमारा ए है और ये हमारा बी है, यानी हर फार्मूले में ऐसे ही होता है, लेकिन मैं वीक बच्चों के लिए चीज़ बता रहा हूँ इसलिए कंफ्यूज मत होइएगा। जैसे आ, अब मैं इसको साथ साथ लिखता हूँ कि आप यहाँ पे लिखेंगे x का स्क्वायर, ठीक है, plus one divide by x whole का स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद इज़ इक्वल टू, अब आपको बताता हूँ, देखिए पहले फार्मूले में क्या है, a square plus b square, तो ये हमारे पास ए है और ये हमारे पास बी है, तो मैंने क्या किया, इसको ए होल का स्क्वायर लिख दिया और बी होल का स्क्वायर लिख दिया, ठीक है। इसके बाद आगे जो है ए प्लस बी होल का स्क्वायर है, तो ए हमारे पास क्या है, ए हमारे पास एक्स है और बी हमारे पास क्या है, वन डिवाइड बाय एक्स है, तो ए प्लस बी होल का स्क्वायर लिख दिया। उसके बाद माइनस, ये फार्मूले में आगे टू है तो यहाँ पे टू लिख दिया, और ए हमारे पास क्या है एक्स और बी हमारे पास क्या है वन डिवाइड बाय एक्स, तो ये हमने ऐसे लिख दिया। तो बेसिकली फार्मूले यानी कि ये फार्मूला तो जनरल फॉर्म में होता है ना, ए और बी की शक्ल के अंदर, तो हमारे पास ए दोबारा से बता रहा हूँ ये था, बी ये था, तो ए की जगह हमने एक्स पुट किया, बी की जगह one divide by x put किया, फिर ए की जगह ये पुट किया, बी की जगह ये पुट किया, फिर टू आ गया, फिर ए की जगह एक्स और बी की जगह वन डिवाइड बाय एक्स, ठीक है। तो इस तरह से ये फार्मूला थोड़ा सा ध्यान देंगे तो आपको समझ में शुरू में मुश्किल लगेगा लेकिन प्रैक्टिस हो जाती है। अब एक्स का स्क्वायर जो है हमारे पास क्या आ जाएगा, एक्स का स्क्वायर, इसका स्क्वायर खोलेंगे तो वन का स्क्वायर वन ही होता है और नीचे एक्स का स्क्वायर आ जाएगा इक्वल टू, अब आप देखिए x plus one divide by x जो है इसकी वैल्यू हमें क्वेश्चन में दी गई है, जो कि ये है, जो कि हम अगर मैं ये ना लिखता तो यहाँ से देख के लिख लेता, ठीक है, लेकिन लिखा मैंने इसलिए ताकि आपका क्वेश्चन यहाँ से एक अलग ही सेपरेट हो जाए कि भाई ये चीज़ ऐसे मालूम करना है, तो इसके नंबर नहीं कटते, बस आ, थोड़ा ऑर्गेनाइज हो जाता है। मेन चीज़ तो समझना है कि हो कैसे रहा है, तरीका कैसे भी इस्तेमाल कर लो। तो x plus one divide by x जो है वो किसके इक्वल है, वो है फोर्टीन डिवाइड बाय थ्री के, ठीक है। तो x plus one divide by x के नीचे लिख लेता हूँ मैं फोर्टीन डिवाइड बाय थ्री, ठीक है, और इधर होल का स्क्वायर है तो मैं फार्मूले के अकॉर्डिंग इधर होल का स्क्वायर डाल लेता हूँ। उसके बाद माइनस है, ये x ये x ऊपर नीचे हैं तो एक दूसरे से कैंसिल हो जाएंगे और पीछे बच जाएगा ओनली टू, ठीक है। तो अब ये देखिए बिल्कुल आसानी से मालूम हो जाएगा। फोर्टीन का स्क्वायर कितना होता है, वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स, ये तो ज़ुबानी पता, आप कैलकुलेटर से कर लीजिएगा। थ्री का स्क्वायर जो होता है वो नाइन होता है, थ्री थ्री था, और यहाँ पे टू है तो यहाँ पे टू आ गया। अब इसका एलसीएम ले लीजिए, यहाँ पे कुछ नहीं है तो इसके नीचे वन होता है, ठीक है, जहाँ कुछ नहीं होता तो उसके नीचे बाद यहाँ पे एलसीएम लें तो एलसीएम जो है नाइन आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि नाइन करेंगे तो three three the nine and three one ज़ा थ्री, तो थ्री थ्री द नाइन इधर एलसीएम आ गया। अब इसके बाद आगे कैसे चलेंगे, अब आपको पता है कि जब ये, सॉरी कट ही गया वो सारा, आ, मुझे पेन चाहिए, ये और ये एक जैसा होता है तो ऊपर वाला नंबर वैसे का वैसा आ जाता है या वैल्यू वैसी की वैसी आ जाती है, तो 196 वैसे का वैसा आ जाएगा। अब यहाँ पे और ये दोनों डिफरेंट है तो एलसीएम लेना आता होगा, नहीं आता तो मैं बता रहा हूँ कि जो नीचे वाली वैल्यू होती है उसको लिखते हैं हम अंदर और जो यहाँ वाली वैल्यू होती है इसको लिखते हैं हम बाहर।
उसके बाद आ, इसको डिवाइड करते हैं। तो वन को अगर मैं नाइन से डिवाइड करूँगा तो वन नाइन द नाइन होता है ना, तो यहाँ पे ज़ीरो। अब जो आंसर आ जाएगा इस आंसर को ऊपर वाले नंबर के साथ मल्टीप्लाई करवा देते हैं। तो नाइन को टू के साथ मल्टीप्लाई करूँगा तो एटीन आ जाएगा, तो एटीन में यहाँ पे लिख दूंगा। तो ऐसे एलसीएम होता है। तो ये मैंने एलसीएम ले लिया, वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स में से एटीन निकाल लेते हैं। तो कैलकुलेटर हमें चाहिए, तो कैलकुलेटर ये आ गया कैलकुलेटर, ठीक है। तो वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स में से एटीन हमने निकालना है, तो ये एटीन निकाल दो तो वन हंड्रेड सेवेंटी एट आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिख लेंगे one hundred seventy eight divide by nine, और क्या चीज़ वैल्यू की मालूम की है, x square plus one divide by x square, ठीक है। तो आप देख सकते हो ये आपकी दूसरी चीज़, दूसरी वैल्यू आपने मालूम कर ली। ऊपर अगर देखें तो यही चीज़ मालूम करनी थी, ठीक है। तो ये हमने मालूम कर लिया। अब एक्स क्यूब और plus one divide by x cube मालूम करेंगे तो वो भी हम ऐसे ही मालूम कर लेंगे, ठीक है। फार्मूला इधर से कौन सा इस्तेमाल होगा उसको आप, आप लोगों को तो ये याद होगा, आप लोग याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे नीचे लिख लेता हूँ इसको, तो इसको मिटा देते हैं, इसको बस थोड़ा हाईलाइट कर लीजिएगा बॉक्स बना के। अभी बॉक्स बना नहीं रहा क्योंकि इतने ज़्यादा कलर्स स्क्रीन पे अच्छे नहीं लगेंगे, आप लोगों को डिस्ट्रैक्ट करेंगे। तो अब हम यहाँ पे क्या मालूम करने जा रहे हैं, हम मालूम करने जा रहे हैं जो चीज़ x cube plus one divide by x cube, ये हम मालूम करने जा रहे हैं। इसको मार्कर से लिख दो, ठीक है। और यहाँ पे तो आप एक लाइन में लिख दीजिएगा छोटा सा नाउ, नाउ मतलब अब, अब हम इसे मालूम करने जा रहे हैं। इसे मालूम करने के लिए हमें जो वैल्यू दी गई है वो है हमारे पास x plus one divide by x, ठीक है। और ये किसके इक्वल था, आप यहाँ पे देख सकते हो, आ, यहाँ पे भी इस्तेमाल की थी फोर्टीन डिवाइड बाय थ्री के, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया फोर्टीन डिवाइड बाय थ्री, ठीक है। आ, सवाल ये भी पैदा होता है कि सर ये बार बार x plus one divide by x क्यों हम लिख रहे हैं, तो आप देखिए ध्यान से देखेंगे अगर फार्मूले के अंदर तो आ, इधर मैं आपको बताता हूँ, ये भी एक सवाल है आ, कि अगर आप इस फार्मूले में देखेंगे तो ए प्लस बी यानी होल का स्क्वायर है, तो ए प्लस बी जो है वो किसको मेंशन कर रहा है, x plus one divide by x को। इधर भी देखेंगे तो ए प्लस बी है, तो x plus one divide by x की ज़रूरत हमें पहले इस, इस फार्मूले के अंदर भी पड़ेगी और इस फार्मूले के अंदर भी हमें ज़रूरत पड़ेगी। That's why के दोनों जगह जब भी हम आप मालूम करने लगो तो x plus one divide by x की वैल्यू जो है दोनों जगह आप लिख लीजिएगा। इससे क्वेश्चन सॉल्व करने में आप लोगों को, क्योंकि आप अभी सीख रहे हो तो आसानी हो जाएगी, जब आ जाए तो फिर आप किसी भी तरीके से इसको सॉल्व कर सकते हो, ठीक है।
तो आ, इस चीज़ को हम आ, किस फार्मूले से सॉल्व करेंगे वो फार्मूला लिख लेते हैं। तो ये मैंने यहाँ पे फार्मूला लिख लिया, आप लोगों को ये याद करना होगा, ठीक है। अब इसके अकॉर्डिंगली भी वही चीज़ है, ये हमारा ए है और ये हमारा बी है, ठीक है। तो वैल्यूज़ पुट करते जाओ। सबसे पहले ए क्यूब है तो ए हमारे पास है एक्स, तो एक्स का क्यूब कर लेते हैं। बी हमारे पास वन डिवाइड बाय एक्स है तो इसका होल का क्यूब कर लेते हैं। उसके बाद ए प्लस बी, तो ए हमारे पास एक्स है प्लस बी हमारे पास वन डिवाइड बाय एक्स है और इधर होल का क्यूब है तो यहाँ पे होल का क्यूब कर लेते हैं। माइनस थ्री ए बी है तो ए हमारे पास एक्स है और बी हमारे पास वन डिवाइड बाय एक्स है और ए प्लस बी जो है तो ए हमारे पास एक्स प्लस बी हमारे पास वन डिवाइड बाय एक्स। तो ऐसे ए बी की वैल्यू आपको दोबारा बता देता हूँ कि ये ए, ये बी, ये ए, ये बी, फिर ये ए बी और फिर ये ए और ये बी, ठीक है। तो इस तरह से चीज़ें उम्मीद करता हूँ समझ में आ गई होगी। कुछ चीज़ें तो पिछली क्लासेस से भी आप सीखते आ रहे होगे। तो x का क्यूब जो है वो कितना हो जाएगा, x cube plus one divide by x का क्यूब, वन का क्यूब तो वन ही होता है इसलिए वन आ जाएगा और यहाँ पे एक्स क्यूब आ जाएगा। और x plus one divide by x जो है इसकी वैल्यू यहाँ पे क्वेश्चन में दी गई है फोर्टीन डिवाइड बाई थ्री, जो कि हम मालूम कर चुके हैं। तो फोर्टीन डिवाइड बाई थ्री लिख के इसका क्यूब है तो यहाँ पे क्यूब डाल दीजिए। माइनस ऊपर नीचे एक्स है तो ये कैंसिल कर दो और यहाँ पे थ्री था तो three, x plus one divide by x दोबारा से है तो दोबारा से फोर्टीन डिवाइड बाई थ्री लिख के इधर हम x की जगह इसकी वैल्यू लिख लेंगे, ठीक है। इधर कुछ भी नहीं है तो ऐसे का ऐसा रह जाएगा। अब इसको ऊपर करके दोबारा से अगर देखें तो ये क्या हो जाएगा, फोर्टीन का क्यूब कितना होता है। अब हमें कैलकुलेटर चाहिए होगा तो फोर्टीन को थ्री टाइम्स करना है, चलो थ्री टाइम्स ही कर लेते हैं फोर्टीन, और तीसरी बार भी करें तो ये आ गया फोर्टीन, तो हमारे पास आ जाएगा टू सेवन फोर फोर, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा two seven four four, three का क्यूब तो पता ही है, थ्री थ्री द नाइन और nine three the twenty seven, minus ये थ्री इस थ्री से कैंसिल हो जाएगा तो ऊपर बच जाएगा फोर्टीन, ठीक है। और जहाँ कुछ नहीं होता है नीचे वन होता है। अब हम इसका भी एलसीएम ले लेते हैं, इसको हटा देते हैं यहाँ से। तो इसका एलसीएम लें तो आ, नीचे ट्वेंटी सेवन है तो यहाँ पे एलसीएम ट्वेंटी सेवन ही आ जाएगा, ठीक है। तो ट्वेंटी सेवन को जितनी बार थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री the nine and three one ज़ा थ्री, तो तीन तीन नौ, नौ तीन सत्ताईस। तो अब एलसीएम में ये और ये नंबर एक जैसा होता है तो ऊपर वाली वैल्यू वैसी की वैसी लिख देते हैं। तो यहाँ पे आ जाएगा टू सेवन फोर फोर, दरमियान में माइनस आ जाएगा और दूसरे हिस्से को डील करेंगे तो ये कैसे होगा, तो आ, यहाँ पे ये ट्वेंटी सेवन है, इसको रखेंगे हम अंदर, यहाँ वाला नंबर कोई भी हो एक की जगह उसको रखेंगे बाहर। अब हम इस नंबर को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, ट्वेंटी सेवन आ जाए तो ट्वेंटी सेवन से ही करना पड़ेगा। तो ये ट्वेंटी सेवन आ गया। अब ट्वेंटी सेवन जो भी आंसर होगा उसको ऊपर वाले के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ट्वेंटी सेवन को अगर फोर्टीन से मल्टीप्लाई करें तो ये यहाँ पे कर लेते हैं, ट्वेंटी सेवन मल्टीप्लाई बाय फोर्टीन, तो ये हमारे पास आ जाएगा थ्री सेवन एट, ठीक है, थ्री हंड्रेड सेवेंटी एट, तो थ्री हंड्रेड सेवेंटी एट आ गया। अब सत्ताईस चौवालीस में से ये थ्री हंड्रेड सेवेंटी एट निकाल दें तो आ, टू सेवन डबल फोर में से माइनस कर दो थ्री सेवन एट, तो हमारे पास आ जाएगा टू थ्री सिक्स सिक्स, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा two three six six divide by twenty seven और यही जो है हमारे पास आंसर हो जाएगा इसका। तो यहाँ पे लिख लो x cube plus one divide by x cube, ठीक है। तो इसको यहाँ से मिटा देते हैं, तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि तीनों आंसर हमारे पास आ गए, ठीक है। तो पहले जो है वो आपने यहाँ मालूम किया था, तो यहाँ पे भी एक छोटा सा आप यहाँ पे भी आंसर लिख सकते हो, आ, या फिर ना भी लिखो तो भी चल जाएगा, ठीक है। ये आंसर नंबर टू आपका और ये आंसर नंबर थ्री, ठीक है। लेकिन इनको आप किसी तरह ऐसे, मैंने जगह कम इस्तेमाल हो इसलिए लाइन गैप कम रखा है, आप थोड़ा फासले पे इसके बाद जैसे थोड़ा फासला दे के शुरू करिएगा ताकि फ़र्क आप लोगों को, आ, सॉरी चेक करने वाले को महसूस हो। तो इस तरह से आसान, आसान तो नहीं कहेंगे, लंबा सवाल कहेंगे इसको, आ, कि आपने तीनों जो हैं वो मालूम करने हैं इन दोनों फार्मूलाज को इस्तेमाल करते हुए, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा और इसके साथ ही अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है। इसमें क्या बोला जा रहा है कि determine the rational numbers a and b. आप ए और बी जो है वो मालूम करिए इफ़, अगर ये इक्वेशन आपके सामने हो तो, आप ये समझिए, ठीक है। तो ये एक इक्वेशन है, इस इक्वेशन के अंदर ए बी आपको नज़र आ रहे होंगे इस साइड पे, इनकी वैल्यूज़ मालूम करनी है। आ, ये आपका क्वेश्चन है। तो कैसे मालूम करेंगे तो वो मैं सॉल्व करूँगा तो आपको साथ साथ समझ में आ जाएगा। तो चलिए सॉल्व करते हैं। सॉल्व करने के लिए सबसे पहले लिखा हमने सोल्यूशन। सोल्यूशन लिखने के बाद हम इस इक्वेशन को ही लिखते जाते हैं और दरमियान में सॉल्व कर लेंगे। इक्वेशन हमारे पास क्या है, square root three minus one divide by square root three plus one और दरमियान में प्लस है, और इधर भी आ जाएगा square root three plus one divide by square root three minus one is equal to a plus b square root three, ठीक है। अब काफ़ी टीचर्स जो हैं वो एलसीएम लेने के बाद जो है इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं, तो उससे भी जवाब तो आ जाता है, लेकिन मेरे लिहाज से Rationalize करना सिखाया गया है, तो हमें नीचे वाले डिनोमिनेटर्स को ख़त्म करने का जो प्रॉपर तरीका है उसके अकॉर्डिंगली हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ से अगर इसको करें तो three minus one divide by square root three plus one है, ठीक है। तो इसको आ, नीचे का रेडिकल ख़त्म करने के लिए मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे नीचे वाले डिनोमिनेटर के कॉन्जुगेट से, तो यहाँ पे भी आ जाएगा square root three minus one और यहाँ पे भी आ जाएगा square root three minus one, दरमियान में प्लस है तो प्लस डाल दो, इधर जो है square root three plus one Divide by square root three minus one. तो नीचे वाले के कंजुगेट से मल्टीप्लाई और डिवाइड करवाएंगे तो स्क्वायर रूट थ्री माइनस है तो कंजुगेट आ जाएगा प्लस वन, और इधर भी आ जाएगा थ्री प्लस वन, और इक्वेशन की दूसरी साइड पे है ए प्लस बी और बी के साथ है स्क्वायर रूट थ्री, तो वैसे का वैसा लिख लिया। तो चलिए <clears throat> आगे तो आपको आता ही है, जैसे कि हम अभी तक क्वेश्चन सॉल्व करते आ रहे हैं वैसे ही होगा। आ, तो ऊपर वाला नंबर ऊपर, यानी ऊपर वाले नॉमिनेटर्स आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे, नीचे वाले डिनोमिनेटर्स आपस में हो जाएंगे। तो अब आप पिछले क्वेश्चन की तरह ही है, इनको देखेंगे तो ये एक जैसी वैल्यूज़ है, तो ये बन जाएगा हमारे पास square root three minus one whole का स्क्वायर, और नीचे अगर देखेंगे तो आ, ये एक बार प्लस है और एक बार माइनस है, सेम वैल्यूज़ हैं, तो नीचे आ जाएगा ऐसे इनका स्क्वायर, ठीक है। तो अब मैं लिखूँगा तो आपने परेशान नहीं होना, आपको समझ में आ जाना चाहिए। तो ऊपर मैं लिख लेता हूँ square root three minus one whole का स्क्वायर डिवाइड बाय, नीचे आ जाएगा स्क्वायर रूट थ्री होल का स्क्वायर माइनस वन होल का स्क्वायर। इधर भी ऐसी सिचुएशन है, ऊपर वाले नॉमिनेटर्स को अगर आप देखेंगे तो square root three plus one दोनों जगह है, तो इसका एक जैसे हैं, तो जैसे ए प्लस बी लिखा होता है और फिर ए प्लस बी लिखा होता है, ठीक है। तो आप इसकी जगह लिखते हो ना ए प्लस बी होल का स्क्वायर, ठीक है, तो वो वाला ही हिसाब है कि दो एक जैसे हों तो उनको स्क्वायर के फॉर्म में लिख सकते हैं। उसके बाद नीचे जो है वही a square minus b square वाला फार्मूला लग जाएगा। यहाँ पे स्क्वायर रूट थ्री होल का स्क्वायर माइनस वन होल का स्क्वायर, ये फार्मूला क्योंकि एक जैसी है डिफरेंट साइन के साथ। और इस साइड पे हमारे पास a plus b square root three है तो वो वैसे का वैसा लिख लेते हैं। अब फार्मूला खोलना आपको आता है, आ, नीचे लिख देता हूँ फिर भी वीक बच्चों के लिए, ए माइनस बी होल का स्क्वायर किसके इक्वल होता है, वो बराबर होता है ए का स्क्वायर प्लस बी का square minus two a b, ठीक है। तो ए हमारा ये है और बी हमारा ये है, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंगली अब मैं यहाँ पे लिखूँ तो ये हमारे पास हो जाएगा, आ, ए का स्क्वायर क्या है, तो स्क्वायर रूट थ्री, एक लाइन ज़्यादा मुझे लगता है इसको मैं इधर कर लेता हूँ, ये मुझे प्रॉब्लम कर रहा है, इधर लिख लेते हैं, ठीक है, अब सही है। तो आ, सबसे पहले जो है फर्स्ट टर्म का स्क्वायर, तो अब आप देख सकते हो इधर फर्स्ट टर्म का स्क्वायर तो थ्री स्क्वायर रूट है, इसका स्क्वायर आ जाएगा, और उसके बाद जो है प्लस सेकंड टर्म क्या हमारे पास वन, तो यहाँ पे आ जाएगा वन का स्क्वायर, उसके बाद आ जाएगा फार्मूले में यहाँ पे दरमियान में माइनस है तो आप देख सकते हो माइनस टू ए बी आता है, तो आप यहाँ पे लिख लेंगे माइनस टू ए हमारे पास स्क्वायर रूट थ्री है, बी हमारे पास वन है, तो यहाँ पे वन लिख दिया, और नीचे divide by square square root से कैंसिल हो जाएगा तो थ्री बच जाएगा, और वन का स्क्वायर वन ही होता है तो माइनस वन आ जाएगा, ठीक है। अब आप इसमें क्या है, प्लस है, प्लस का स्क्वायर में बस यहाँ पे प्लस आ जाता है तो इधर प्लस टू ए बी हो जाता है, बाकी इसमें कोई फ़र्क नहीं है, ठीक है। तो इसको मिटा देता हूँ, अब तो समझ में आ ही गया होगा, आखिरी क्वेश्चन है। तो सबसे पहले आ जाएगा प्लस, नहीं भी समझ में आया तो आप अपनी रफ़ कॉपी पे लिख लिया करें फार्मूलाज और उसको साथ साथ देखते रहा करें, वैसे मैं बताता तो हूँ हर जगह। तो स्क्वायर रूट थ्री होल का स्क्वायर, उसके बाद प्लस वन होल का स्क्वायर, उसके बाद plus two into first term क्या है square root three, last term क्या है वन, तो ये पूरा फार्मूला मैंने लिख लिया। और नीचे जो है हमारे पास आ जाएगा थ्री होल का स्क्वायर है तो थ्री यानी स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल हो जाएगा तो थ्री आ जाएगा और वन का स्क्वायर वन ही होता है वन। इधर जगह कम रह गई हमारे पास, इसको थोड़ा पीछे करता हूँ तो ये हो गया हमारे पास, ये थोड़ा पीछे, और पीछे होने के बाद ऊपर से जो चलता आ रहा था वो क्या था, A plus B square root three, तो वो मैंने साथ में लिख लिया। उसके बाद अब ये स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल हो जाएगा तो नीचे थ्री बच जाएगा, ठीक है, इसको ऊपर कर लेते हैं। उसके बाद वन का स्क्वायर जो है वो वन होता है तो वन आ जाएगा, माइनस टू वन ज़ा टू, तो यहाँ पे आ जाएगा टू स्क्वायर रूट थ्री, और नीचे आ जाएगा थ्री में से वन गया तो टू। इधर भी ऐसे हो जाए स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल हो जाएगा तो थ्री बच जाएगा, प्लस वन आ जाएगा और फिर प्लस टू वन ज़ा टू, और यहाँ पे आ जाएगा स्क्वायर रूट थ्री, यानी ये टू इस वन से मल्टीप्लाई हो जाएगा और वो वैसे का वैसा, थ्री में से वन गया तो टू। इसके बाद आगे अगर चलें तो ये हमारे पास a plus b square root three था तो ये वैसे का वैसा। अब नीचे वाला डिनोमिनेटर सेम है तो एलसीएम इनका लेना आसान है, तो इनका एलसीएम क्या आ जाएगा, इसका एलसीएम आ जाएगा यहाँ पर टू, तो ये लिख लिया मैंने टू, और ये डिनोमिनेटर्स आपस में सेम हो तो ऊपर वाली वैल्यूज़, बल्कि अभी एक स्टेप और होगा, इधर लिख देता हूँ वीक बच्चे जो है, थ्री और वन कितना होता है फोर, तो यहाँ पे आ जाएगा four minus two square root three divide by two, यहाँ पे प्लस थ्री और वन फोर, दरमियान में प्लस है, two square root three divide by two is equal to A plus B square root three. अब हम एलसीएम ले लेते हैं, तो इनका एलसीएम लेंगे तो नीचे आ जाएगा टू, ये और ये आपस में सेम हो तो ऊपर वाली वैल्यूज़ वैसे ही लिख लेते हैं, तो four minus two square root three वैसे का वैसा, दरमियान में प्लस है तो साइन चेंज नहीं होंगे तो इसलिए अगली वैल्यूज साथ ही लिख लेते हैं। तो ये दोनों एक जैसे हैं तो यहाँ पे आ जाएगा four plus two square root three और इधर आ जाएगा a plus b square root three. Further आगे चलें तो ये हो जाएगा हमारे पास, आ, ये दोनों सेम वैल्यूज़ हैं मुख्तलिफ साइंस के साथ तो कैंसिल हो जाएंगी और फोर और फोर कितना हो जाएगा एट, और नीचे क्या बचा हमारे पास टू, और इधर जो है क्या आ जाएगा a plus b square root three. Two four ज़ा एट होता है तो पीछे आ गया अब हमारे पास four is equal to A plus B square root three, ठीक है।
अब हम आगे कैसे चलें तो देखिए इधर जो है, अब यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान देने की बात है, इधर जो दो टर्म्स हैं और इधर क्या हमारे पास एक टर्म्स है, तो हमने आ, हम b की वैल्यू कैसे मालूम करेंगे? तो जहाँ कुछ नहीं होता वहाँ क्या होता है, ज़ीरो होता है। तो इसलिए मैं यहाँ पे प्लस ज़ीरो लिख लूँगा, तो क्या इससे फोर के ऊपर कुछ फ़र्क पड़ेगा? बिल्कुल भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। जैसे कहीं पे टू लिखा हो तो टू प्लस ज़ीरो कर लो तो बराबर तो ये टू का ही होता है, लेकिन हम ज़ीरो लिख क्यों रहे हैं, ये अहम बात है। तो ज़ीरो हम इसलिए लिख रहे हैं ताकि अब आप देखिए दो टर्म इधर हो गई, दो टर्म ही इधर हो गई, तो जब हम कंपेयर करेंगे तो ए जो है हमारे पास इसके इक्वल आ जाएगा और बी जो है वो हमारे पास इस ज़ीरो के इक्वल आ जाएगा, तो इसलिए ज़ीरो हम लिख रहे हैं, ठीक है। अब सवाल ये पैदा होता है कि सर बी जो है वो फोर के इक्वल क्यों नहीं कर रहा है, ये एक सवाल पैदा होता है। तो यहाँ पे स्क्वायर रूट का सिंबल है, तो यहाँ पे ज़ीरो है, तो स्क्वायर रूट के साथ हमेशा स्क्वायर सॉरी स्क्वायर रूट वाली वैल्यू ही कंपेयर होती, ठीक है। तो इसलिए हम बस ज़्यादा आप मत सोचिए इसमें कि ए जो है वो फोर के साथ कंपेयर कर लेंगे, क्योंकि इधर जो है अगर स्क्वायर रूट वाली वैल्यू होती तो उसको फिर स्क्वायर रूट के साथ कंपेयर करते, यानी कि ये कुछ ऐसे होता, इधर भी थ्री होता और इधर अगर टू होता तो फिर हम बी जो है वो टू के इक्वल कर लेते। लेकिन इतनी गहराई में जाने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको सिंपल से बस ऐसे समझिए कि यहाँ पे आ, क्या था, फोर था, तो आप जो है इसको फोर प्लस ज़ीरो कर लीजिए और यहाँ पे लिख लीजिए बाय कंपेयरिंग। तो ये लिख लिया by comparing both side of equation. तो बोथ साइड पे देखें तो ए जो है वो बराबर आ जाता है फोर के, ठीक है, और बी जो है वो बराबर आ जाता है ज़ीरो के। कैसे? देखिए अगर बी को मैं, अगर मैं यहाँ पे ये भी लिखूँ, अगर जैसे आपको पूरा ही बता देता हूँ, डायरेक्ट नहीं करता, अगर मैं यहाँ पे लिखूँ कि b square root three is equal to zero, ठीक है, तो फिर अब इस आ, ये इधर स्क्वायर रूट थ्री जो है इधर मल्टीप्लाई हो रहा है तो उधर जाके क्या हो जाता है, डिवाइड हो जाता है। या फिर मैं ऐसे भी कर सकता हूँ, इधर भी स्क्वायर रूट थ्री से डिवाइड करवा देता हूँ, इधर भी स्क्वायर रूट थ्री से डिवाइड करवा देता हूँ, ठीक है। तो ये इससे कैंसिल हो जाएगा, पीछे बच जाएगा बी, और ज़ीरो से जो भी चीज़ मल्टीप्लाई डिवाइड हो जाती है वो ज़ीरो ही हो जाती है। तो इस तरह से बी बराबर ज़ीरो के ही आ जाता है, ठीक है। तो आप इसको डिटेल में भी मैंने बता दिया, लेकिन आप मुख्तसर चीज़ों को अगर देखें तो हमसे सिर्फ ए और बी की वैल्यू पूछी है, तो बी जो है यहाँ पे ज़ीरो के इक्वल आ जाएगा, ठीक है। तो I hope ये क्वेश्चन जो है वो भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो इसके साथ ही पूरी एक्सरसाइज ख़त्म हो गई। तो अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है, गलती ना हुई हो, अनजाने में कुछ रिटर्न मिस्टेक हो गई हो तो उसके लिए माफ़ करिएगा। बाकी मैंने आप, मेरा मेन मकसद आपको कॉन्सेप्ट्स देना है, आपको जो ठीक लगता है आप उसी तरीके को फॉलो करिए, अपने टीचर की बात ठीक लगती है तो उसको फॉलो करिए, ठीक है। लेकिन वीडियोस बनाने का मकसद ये है कि आप लोगों के पास एक सहूलत हो चीज़ों को समझने की, और वो I hope आप लोगों को फ़ायदा पहुंचा होगा, ठीक है। तो चलिए अगली वीडियो में मुलाकात होती है, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।